Hello everyone, very good afternoon. बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Adda247 पर। मेरा नाम है दिव्यांशी चंद्रा और आज आपके लिए IPC की मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज की मैराथन लेकर के आई हूँ। एक बार मुझे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, क्या आपको ऑडियो वीडियो क्लियर है? क्या आप मुझे देख और सुन सकते हैं? Is audio video clear? Please just let me know in the comment section. एक बार फटाफट से मुझे देख करके बता दीजिए, मैं भी चेक कर लेती हूँ अपनी साइड से। Good afternoon Chandan ji, very good afternoon. जल्दी से सबको यहाँ पर शेयर कर दीजिए, ऐड कर दीजिए। थोड़ा सा विलंब हो गया क्लास को स्टार्ट करने में, बट कोई नहीं, अब अच्छे से कर लेंगे। चलिए शुरू करते हैं इसको। I believe सब ओके है, I believe ऐसा मान करके चल रही हूँ। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए लेकर के आई हूँ और बहुत ही मेहनत से बना करके लेकर के आई हूँ, तो आपका फ़र्ज बनता है कि आप यहाँ पर अच्छे से उनको अटेम्प्ट करें, राइट। चलिए फ़ायदा उठाना है सेशन का, क्लियर है, चलो बहुत अच्छा। सबसे पहला क्वेश्चन जो आपके लिए है वो ये है कि which of the following is not a crime under the IPC। बहुत ही अच्छा सा सवाल है, बहुत ही छोटा सा प्यारा सा सवाल है ये कि इनमें से क्या है जो IPC के तहत ऑफेंस नहीं है, क्राइम नहीं है। बताइए इसमें से क्या है जो IPC में क्राइम नहीं होगा। प्लीज शेयर विद एवरीवन, सबको शेयर कर दो ताकि लोग यहाँ पर आ जाए। I know थोड़ा सा लेट हो गया है, बट जैसे मैंने कहा था कि पाँच मिनट लेट हो सकती है तो दस मिनट लेट हो गई है, no worries, right. Good afternoon Saumya, very good afternoon. Theft, murder, trespassing या स्लैंडर, इनमें से क्या है जो IPC में पनिशमेंट नहीं है? सोच करके जवाब देना है, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस हैं यहाँ पर, तो सोच करके ही जवाब देना पड़ेगा, ऐसा तो काम नहीं चलेगा। Sure Sona ji, option D sure है? ऑप्शन डी होगा, लॉक करा जाए या और वेट करा जाए, बताइए। डी। वैसे सोना जी का आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही जवाब है, क्योंकि अगर हम यहाँ पर बेराट की लैंग्वेज पर जाते हैं, वेरी गुड सौम्या जी, बहुत ही बढ़िया। अगर हम बेराट की लैंग्वेज पर जाते हैं तो थेफ्ट भी पनिशमेंट है, मर्डर भी पनिशमेंट है, ट्रेसपासिंग भी पनिशमेंट है, लेकिन स्लैंडर अपने आप में पनिशमेंट नहीं है। एक ऑफेंस है जिसको जाना जाता है डिफेमेशन के नाम से, एक ऑफेंस है जिसको आप जानते हैं डिफेमेशन के नाम से। और जो डिफेमेशन होता है, डिफेमेशन दो तरीके से हो सकता है, that is libel से हो सकता है और दूसरा आपका स्लैंडर से हो सकता है। Slander is a type of defamation. Slander अपने आप में ऑफेंस नहीं है IPC में, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। Option D would be the correct answer over here. Good afternoon Naima ji, very good afternoon, कैसे हो आप?
how are you? फटाफट सबको शेयर कर दो, सारे लोग यहाँ पर आ जाए, जो भी ग्रुप वो बना रखे अपने सब में शेयर कर दीजिए, ठीक है। Let's move forward to the next question. अगला सवाल आपके सामने ये रहा, according to the IPC, IPC के अनुसार which of the following best defines assault? Assault की अगर परिभाषा की बात करी जाए कि असॉल्ट क्या होता है तो आप उसको कैसे डिफाइन करेंगे with the help of these given options. पहला ऑप्शन क्या है? Causing of wrongful loss to one person by another, या फिर option B the intentional use of force और वायलेंस अगेंस्ट अनदर पर्सन, या फिर option C unlawfully confining a person against their will, या फिर option D the intentional spreading of false information to damage a person's reputation. Assault क्या होगा? What are the ingredients of assault? All good है, चलो बहुत ही अच्छे, बहुत ही अच्छे। क्या होगा यहाँ पर असॉल्ट? सबसे अच्छा डिस्क्रिप्शन क्या है यहाँ पर असॉल्ट का? Good afternoon Chandan ji, very good afternoon. क्या होगा असॉल्ट का सबसे अच्छा डेफिनेशन? क्या रॉन्गफुल लॉस होता है असॉल्ट में? Is there wrongful loss in assault? या फिर यूज ऑफ फोर्स होता है? आपको जब भी यहाँ पर देखना हो कि किसी ऑफेंस की करेक्ट डेफिनेशन क्या होगी तो यहाँ पर आपको देखना चाहिए कि इस ऑफेंस का की एलिमेंट यहाँ पर मौजूद है कि नहीं है। अब IPC के अनुसार हमें यहाँ पर डिस्टिंग्विश करना है हर ऑप्शन में की एलिमेंट क्या होगा। ऑप्शन ए कह रहा है wrongful loss, wrongful loss is not associated with assault, ठीक है। असॉल्ट का रॉन्गफुल लॉस से कोई लेना देना नहीं है, असॉल्ट भी हो सकता है और रॉन्गफुल लॉस हो सकता है, दोनों चीजें सेपरेटली आपकी एग्जिस्ट कर सकती हैं, ठीक है। तो पहला तो नहीं होगा। अगर हम बात करें यहाँ पर कन्फाइन करने की, अगर किसी पर्सन को कन्फाइन करा जाता है तो ये आपका रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट में आ जाता है, this is covered in wrongful confinement, right. तो ये असॉल्ट तो नहीं होगा। अब अगर यहाँ पर इंटेंशनल स्प्रेडिंग हो रही है फॉल्स इन्फॉर्मेशन की, डैमेज हो रहा है किसी पर्सन के रेपुटेशन को, तो ये आपका हो जाता है, this is known as defamation. तो एक जो ऑप्शन आपका बचता है वो आपका सही जवाब है। यहाँ पर अगर इंटेंशनल यूज ऑफ फोर्स करा जा रहा है, ताकत का इस्तेमाल करा जा रहा है, फोर्स को अप्लाई करा जा रहा है जानबूझ करके, इंटेंशनली करा जा रहा है किसी भी व्यक्ति के खिलाफ, ठीक है, या फिर वॉयलेंस करा जा रहा है, हिंसा करी जा रही है किसी भी व्यक्ति के खिलाफ, तो उसको यहाँ पर असॉल्ट बोला जाएगा। It would be known as assault, इसको असॉल्ट बोलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर लोग, सारे लोग यहाँ पर बिल्कुल सही है, सारे लोग बिल्कुल सही है, ऑप्शन भी यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है। अब IPC के कॉन्टेक्स्ट में what is meant by criminal conspiracy? Criminal conspiracy क्या होती है भाई? What is criminal conspiracy as per IPC? और किसने किसने अभी तक लाइक नहीं करा है, शेयर नहीं करा, फटाफट से लाइक और शेयर करिए, जल्दी जल्दी से करो, बताइए।
क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी क्या होगा? अब वही चीज हमें देखनी है कि यहाँ पर हमारा एलिमेंट आ रहा है कि नहीं क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी का। पहले ऑप्शन में की एलिमेंट क्या हो जाएगा? Act of causing fear of injury, fear of injury. अब देखो क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी करी जा सकती है इंजरी कॉज करने के लिए। अब ये हमारा आंसर होगा कि नहीं होगा, it will depend upon the rest of the options, ठीक है। बाकी ऑप्शंस को देखने के बाद ही हम यहाँ पर डिसाइड कर पाएंगे कि ये हमारा सही जवाब होगा कि नहीं होगा। अगले ऑप्शन पर आते हैं, planning with others to commit an illegal act और an act which is not illegal by illegal means. अब अगर हम बात करें क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी के IPC में 120A 120B, तो उसमें यही दिया हुआ है, या तो यहाँ पर इलीगल एक्ट करा जा रहा हो, या तो वहां पर क्या है इलीगल एक्ट है, या फिर क्या है एक्ट आपका लीगल है लेकिन उसको कैसे करा जा रहा है, इलीगल मीन से करा जा रहा है। अगर ये दोनों चीजों में से कोई भी एक चीज हो रही है तो उसको क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी बोला जाएगा। आपका ना तो ऑप्शन सी होगा ना ही ऑप्शन डी होगा, ठीक है। लेकिन स्किप नहीं कर देना सोच करके कि आंसर मिल गया, हमेशा एक बार ऑप्शंस को, सारे ऑप्शंस को पढ़ा जरूर करिए, ठीक है। हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है। चलिए लेट्स मूव फॉरवर्ड, अगले सवाल पर चलते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, according to IPC what does rioting entail? Rioting क्या होती है? राइटिंग क्या होता है एज पर IPC? राइट करना क्या होगा? क्रिमिनल फोर्स होगा, कमीशन ऑफ ऑफेंस है, अनलॉफुल असेंबली है, इंटेंशनल डिस्ट्रक्शन है या डैमेज टू प्रॉपर्टी है। क्या होगा यहाँ पर? सोच करके जवाब दीजिए। बिंदु जी कह रही है बी। इस वक्त के लिए राइटिंग के लिए कह रहे हो बेटा या पहले वाले के लिए कह रहे हो? पहले वाले के लिए कह रहे हो फिर तो ठीक है। इसके लिए अगर कह रहे हो तो क्या by more than one person होना चाहिए। अगर मैं अकेले चाहूँ तो मैं अकेले दंगा नहीं कर सकती हूँ, अकेले राइट नहीं कर सकती। क्या मैं अकेले राइटिंग नहीं कर सकती हूँ? अगर मेरा मन करे कि मैं आज दंगा करना चाहती हूँ, क्या मैं राइटिंग नहीं कर सकती? Good afternoon, very good afternoon बेटा। बताइए क्या इंपॉर्टेंट है राइटिंग के लिए? एसी एसी। अब सारे लोग यहाँ पर कह रहे हैं सी सी सी, अनलॉफुल पहले वाला। सोच करके बोलिए, राइटिंग के लिए क्या अनलॉफुल असेंबली जरूरी है? कहां पर दिया है, कौन से सेक्शन में दिया है? अब थोड़ा सा पार्टिसिपेट तो करना ही पड़ेगा बेटा। चलो चलिए सारी चीजों को रिवाइज करते हैं। राजस्थान के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है ये सेशन आपका। बताइए क्या राइटिंग अकेले नहीं करी जा सकती है? देखो, criminal force against a person to compel them to commit an offence, ये राइटिंग नहीं होगा। दंगा करने के लिए ऐसा करने की आवश्यकता नहीं होती है।
ऑप्शन बी कह रहे हैं commission of an offence by more than one person, तो ये तो क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी में भी हो सकता है कि कोई ऑफेंस कमिट करा जा रहा है एक से ज्यादा व्यक्ति के द्वारा। क्या बात है नाइमा, वेरी गुड, इसीलिए मैं आपको अप्रिशिएट करती हूँ। सेक्शन 146 में कहा गया है कि अनलॉफुल असेंबली है, यहाँ पर there has to be an unlawful assembly, और अनलॉफुल असेंबली में कम से कम कितने लोग होने चाहिए? अनलॉफुल असेंबली में कम से कम पांच लोग होने चाहिए। Minimum number of people is five, कम से कम पांच लोग होने चाहिए। बिल्कुल सही, सेक्शन 146 में राइटिंग के बारे में दिया हुआ है। और एक अनलॉफुल असेंबली के द्वारा यहाँ पर क्या करा जा रहा है, इंटेंट है, इनका इंटेंशन है। हिंदी में इसको क्या कहते हैं? हिंदी में इसको कहते हैं आशय। इनका यहाँ पर आशय है, क्या आशय है कि यहाँ पर ये डिस्टर्बेंस कॉज करना चाहते हैं, पब्लिक पीस को, शांति भंग करना चाहते हैं किसी भी तरीके से। तो यहाँ पर जब अनलॉफुल असेंबली होगी, पांच से ज्यादा लोग मिल करके ऐसा कुछ भी करेंगे तो हम बोलेंगे यहाँ पर दंगा किया जा रहा है, ये दंगाई है, राइटर्स है। ठीक है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड शिमी, बहुत बढ़िया, all of you very good. चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। कुछ क्वेश्चंस इस टाइप के, फिर कुछ क्वेश्चन अब आपके एग्जाम्पल बेस्ड भी आने वाले हैं, मतलब सिचुएशन दे दी है कि इसने ऐसा ऐसा करा, अब ये कौन सा ऑफेंस होगा, इस प्रकार के क्वेश्चन अभी आपके आने वाले हैं, वेट फॉर इट। ठीक है, अब वहां पर बताइए what does cheating entail according to the IPC. IPC के अनुसार चीटिंग का अर्थ क्या है? What is meant by cheating? Cheating क्या होती है? एग्जाम में जो आप लोग फर्रे बना करके ले जाते हो, चीटिंग करते हो, उसको देख करके कॉपी करते हो, वो चीटिंग होती है। What is meant by cheating? क्या होगा यहाँ पर चीटिंग? यहां पर क्या होगा? यहां पर क्या होगा? Please see the options, options देख करके बताइए क्या होगा cheating. What would be cheating? क्या होता है? बिंदु जी कह रही है सी। बेटे इस क्वेश्चन के लिए कह रहे हैं आप, चीटिंग के लिए कह रहे हैं या फिर किसके लिए कह रहे हैं? इस क्वेश्चन के लिए कह रहे हैं? सौम्या, सोना और नायमा सारे लोग बी कह रहे हैं, सारे लोग बी कह रहे हैं। अब देखिए आउटसाइड द गिवन ऑप्शंस, ये जो हमारे पास ऑप्शंस दिए हैं, अगर हमें इनमें से आंसर सेलेक्ट करना है, सीधी सी बात है, यहाँ पर ऑप्शन बी आएगा बेटे, ऑप्शन डी नहीं आएगा शिमी जी, ऑप्शन डी नहीं आएगा। अब यहाँ पर अगर किसी व्यक्ति को थ्रेटन करा जा रहा है, धमकी दी जा रही है कि आप जाइए, आप फॉल्स एविडेंस दीजिए, आप झूठा सबूत दीजिए, दिस इज नॉट चीटिंग, ये धोखाधड़ी हो ही नहीं सकती है। चीटिंग क्या होता है? धोखाधड़ी तो होता है या कुछ और होता है? चीटिंग धोखाधड़ी तो होती है। ऑप्शन सी कहता है ग्रीवियस हर्ट, जो कि अपने आप में ऑफेंस है। उसके बाद अगर अनलॉफुल रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट हो रहा है तो अनलॉफुली कन्फाइनिंग उसमें आ जाएगा, it is a separate offence. फिर यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन बचा क्या? आपके सामने एक ही ऑप्शन बचा, that is option B. Option B होगा बेटा। क्वेश्चन नंबर, हाँ बेटे मैं क्वेश्चन नंबर डाल के नहीं लाई, एक काम करती हूँ अब यहाँ पर अब से लिख देती हूँ, ठीक है, अब से लिख देती हूँ, मान के चलते कि पांच क्वेश्चन हो चुके हैं हमारे।
Let's number it as fifth question, ठीक है, अगला सिक्स होगा, मान करके चलते हैं, बाकी एक दो आगे पीछे हो सकता है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर किसी व्यक्ति को इंड्यूस करा जा रहा है, इंडक्शन क्या होता है? आप सबके घर में इंडक्शन है, देखा है आपने इंडक्शन कैसे काम करता है? इंडक्शन चूल्हा जो होता है कैसे काम करता है? एक ऐसा, एक ऐसा फर्श सा होता है, स्लैब सा होता है, उस पर आप कोई बर्तन रख देते हैं तो वाइब्रेशन से क्या होता है, हीट ट्रांसफर होती है, हीट ट्रांसफर होती है, इंड्यूशन, इंडक्शन, इंडक्शन इसको कहते हैं। ये जो यहाँ पर, ये जो यहाँ पर काम हो रहा है, ये जो इंड्यूसिंग हो रही है, इसको इंडक्शन कहा जाता है। मतलब एक सतह से दूसरी सतह पर किसी चीज का प्रभाव पड़ रहा है। वैसे ही अगर एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति पर कोई प्रभाव डाल रहा है, किसी को इंड्यूस कर रहा है, समझिए एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति पर प्रभाव डाल रहा है, उसको इंड्यूस कर रहा है। क्या इंड्यूस कर रहा है यहाँ पर? अगर कोई भी चीज़ इंड्यूस करी जा रही है, फॉर एग्जांपल मान लो मैं आपको इंड्यूस कर रही हूँ, मैं आप पर प्रभाव डाल रही हूँ कि आपको सारी क्लासेस टाइम पर अटेंड करनी चाहिए, आपको सारे सवालों के जवाब देने चाहिए, इट विल नॉट बी, ये आपका चीटिंग तो नहीं होगा ना, ये चीटिंग तो नहीं होगा। फिर चीटिंग के लिए क्या ज़रूरी है? अगेन यहाँ पर इंटेंशन ज़रूरी है। अब यहाँ पर इंटेंशन क्या है या फिर मोटिव क्या है? देखिए यहाँ पर इंड्यूस कर रहे हैं किसी व्यक्ति को कि हम यहाँ पर प्रॉपर्टी की डिलीवरी करवा सके। अब ये हमारा क्या है इस क्वेश्चन में, दिस इज आवर पर्पस, ये हमारा पर्पस है, ये हमारा लक्ष्य है जिसको हम प्राप्त करना चाहते हैं, ठीक। उसके बाद एक्चुअल में हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, डिसीव कर रहे हैं, इनको धोखा दे रहे हैं, वी आर डिसीविंग देम, हम यहाँ पर धोखा दे रहे हैं। और जहां पर भी डिसेप्शन आ गया, जहां पर भी डिसेप्शन आ गया, धोखा आ गया, ठीक है, जहां पर भी धोखा आ गया वहां पर क्या हो जाएगा आपका, धोखाधड़ी हो जाएगी, चीटिंग हो जाएगी। Is that okay? Shimi जी कह रही है please tell me option D related to which offence. Option D, चलिए ठीक है, ऑप्शन डी को डिस्कस करते हैं। ऑप्शन डी कह रहा है कि किसी पर्सन को अनलॉफुली कन्फाइन करा जा रहा है against their will. For example मान लीजिए I am a person, मैं एक व्यक्ति हूँ, अब मेरा कहीं जाने का मन नहीं है या फिर मेरा कहीं जाने का मन है, मुझे जाने नहीं दिया जा रहा है, मुझे कमरे में बंद कर दिया गया है मेरी इच्छा के विरुद्ध, अगेंस्ट माई विल, मुझे कहीं पर कन्फाइन कर दिया गया है। अब कन्फाइन जो होता है, जो कन्फाइन करा जाता है वो सर्टेन लिमिट में करा जाता है, उसका दायरा बड़ा भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है, कमरा भी हो सकता है, स्टोर रूम भी हो सकता है, किचन भी हो सकता है, गार्डन भी हो सकता है, मतलब कोई ऐसी जगह जहां से एस्केप ना कर सके, चार दीवारी हो या ना हो, वहां से एस्केप करने का कोई रास्ता ना हो। अगर हमें बाहर निकलना है तो हमें बाहर से किसी की सहायता चाहिए। अब अगर किसी भी व्यक्ति को उसकी मर्जी के बिना किसी ऐसी जगह पर रख दिया जाता है तो इस ऑफेंस को बोलते हैं रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट, क्योंकि यहाँ पर गलत तरीके से किसी को बंधक बना लिया गया है। ऐसे कानून हर किसी को इजाज़त नहीं देता है कि आप जिसको चाहे उसको बंधक बना ले। यहाँ पर अगर कन्फाइनमेंट करना है, किसी को डिटेन करना है, कस्टडी में लेना है, तो law ने उसके लिए प्रावधान बताए हुए हैं कि किसको यहाँ पर कस्टडी में लिया जा सकता है, किस तरह से लिया जाएगा, कब तक के लिए लिया जाएगा, राइट है कि नहीं। अगर यहाँ पर कोई प्राइवेट पर्सन किसी को ऐसे ही कन्फाइन करना चाहे तो IPC will not allow that और इसको ऑफेंस माना जाएगा, it will come into wrongful confinement. अब फॉर एग्जांपल क्या होता है, देखो प्रैक्टिकल केस बताती हूँ। कुछ दिनों पहले ही मैं न्यूज़पेपर में पढ़ रही थी, एक केस हुआ था हरियाणा के किसी गांव में शायद, तो वहां पर जो है आ, किसी ने पैसे उधार लिए होंगे। अब जब पैसे चुकाने का टाइम आया तो उस बंदे के पास पैसे नहीं थे, तो ज़मींदार ने क्या करा, उसको अपने घर में बंद कर लिया, उसको अपने घर में लॉक कर लिया। उसके घर वालों से बोला कि तब तक वहाँ पर बंद रहेगा जब तक आप मुझे ला करके पैसे नहीं देते हो। पाँच दस हज़ार रुपये थे, बहुत ज़्यादा नहीं थे, ठीक है, पाँच दस हज़ार रुपये थे उनके, और इसलिए उन्होंने उनको वहाँ पर बंधक बना लिए था। क्या इस चीज़ को IPC अलाउ कर सकता है? क्या law को ऐसा अलाउ करना चाहिए? ऑफ कोर्स नॉट। तो IPC कहता है कि अगर आप किसी के साथ ऐसा करते हैं, रॉन्गफुली किसी को कन्फाइन कर रहे हैं जब आपको हक नहीं है, रॉन्गफुल तो तभी होगा जब आपके पास अधिकार नहीं है ऐसा करने का, फिर भी आप वो काम करेंगे तो वो रॉन्गफुल अपने आप हो जाएगा। अब यहाँ पर अगर रॉन्गफुली कन्फाइन करा जा रहा है तो इसके लिए पनिशमेंट है IPC में, ठीक है। क्लियर हो गया शिमी जी, कॉन्सेप्ट क्लियर है रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट क्या होता है? चलिए लेट्स मूव फॉरवर्ड, आगे बढ़ते हैं। किसने किसने अभी तक लाइक नहीं करा, फटाफट से लाइक करो, बिकॉज लाइक करने का मतलब क्या होता है, अपनी अटेंडेंस मार्क करना होता है। तो अपनी अटेंडेंस तो सबको मार्क कर ही देनी चाहिए और आते ही कर देनी चाहिए, है ना। मोस्ट वेलकम, मोस्ट वेलकम. अपने दोस्तों को भी लेकर के आओ, ऐसे कैसे कंपटीशन पता कैसे चलेगा, ठीक है। चलिए let's move forward. Criminal breach of trust क्या होता है? How is criminal breach of trust defined in IPC? Criminal breach of trust को IPC में कैसे डिफाइन करा गया है, बताइए, एनी आइडिया कैसे डिफाइन करा गया है क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट को? अब जितना अगर साधारण सरल शब्दों में इसकी बात करूं, जितना इसकी लैंग्वेज पढ़ के समझ में आ रहा है, किसी का भरोसा तोड़ने की बात हो रही है, ब्रीच का मतलब है तोड़ना और ट्रस्ट का मतलब है भरोसा। अगर किसी का भरोसा तोड़ा जा रहा है तो इसको IPC में कैसे डिफाइन करा गया है, एज एन ऑफेंस कैसे डिफाइन करा गया है? मैंने सरल शब्दों में बता दिया, यहाँ पर किसी का भरोसा तोड़ना ये IPC नहीं कहता है, IPC अपने तरीके से डिफाइन करता है, ठीक है। क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट कर दिया like, thank you Chandan ji, thank you so much Chandan ji. Sona ji कह रही हैं सी, सौम्या जी भी कह रही हैं सी, श्योर श्योर। बिंदु जी भी कह रही हैं सी, शिमी जी भी कह रही हैं C, everyone is saying C. अच्छा मुझे ये बताओ, क्या ये क्वेश्चन सही है? मतलब क्वेश्चन के साथ जो ऑप्शंस दिए गए हैं, क्या मोर देन वन ऑप्शन हो सकता है इसमें? क्या इसमें मोर देन वन ऑप्शन हो सकता है? एक से ज्यादा ऑप्शन हो सकता है यहाँ पर सही इस सिचुएशन में हो सकता है क्या, बताइए। Thank you Naima ji, like कर दिया करिए, बिना बोले कर दिया करिए, खुद से कर दिया करिए। आप लोग तो खुद ही इतने प्यारे बच्चे हो। <laughs> क्या लिखा है देखो, causing wrongful gain to oneself by misleading other, किसी को मिसलीड करके, गुमराह करके यदि हम अपना रॉन्गफुल गेन कॉज करते हैं, अपना लाभ कॉज करते हैं, क्या उसको क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट बोल सकते हैं? नहीं, इसको तो नहीं बोलेंगे, इसको नहीं बोलेंगे, ऑप्शन ए नहीं होगा। ऑप्शन डी देखते हैं, threatening to publish defamatory material about a person, धमकी दे रहे हैं कि मेरी बात नहीं मानी तो तुम्हें बदनाम कर देंगे, ये भी नहीं होगा।
जो यहाँ पर सबसे अप्रोप्रिएट हो रहा है, जो यहाँ पर सबसे अप्रोप्रिएट हो रहा है, तो आप लोग सही हैं, ऑप्शन सी यहाँ पर सबसे अप्रोप्रिएट ऑप्शन है। ऑप्शन सी यहाँ पर कह रहा है कि डिसऑनेस्टली, बिना ईमानदारी के, ठीक है, बेईमानी से मिस अप्रोप्रिएट कर रहे हैं या कन्वर्ट कर रहे हैं किसी के अपने यूज में, कन्वर्ट करा जा रहा है अपने यूज में किसी प्रॉपर्टी को जिसको इनको एंट्रस्ट करा गया है। लेकिन अगर, लेकिन अगर ठीक है, सबसे अप्रोप्रिएट ये है, लेकिन अगर यहाँ पर आपको देखना है, आपको देखना है आपके पास अगर ये ऑप्शन ना हो या इस ऑप्शन में कुछ गड़बड़ी हो, इस ऑप्शन में कुछ गड़बड़ी हो, ओन यूज की जगह मान लो यहाँ पर सेल लिख दे, मान लो यहाँ पर सेल लिख दिया, क्या तब भी ये क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट होगा? अगर यहाँ पर ऑप्शन सी, देखो मैं खाली एक एक्स्ट्रा चीज बता रही हूँ, आप लोग सही है जो लोग कह रहे हैं कि ऑप्शन सी होगा, all of you are correct, आप लोग गलत नहीं है, लेकिन मैं खाली एक एग्जाम्पल दे रही हूँ कि यहाँ पर किसी और परिस्थिति में मान लीजिए आपके पास ये ऑप्शन में नहीं है और आपके पास ऑप्शन में है कि अनलॉफुल असेंबली यहाँ पर इंटेंशन है उसका किसी क्राइम को कमिट करने का, तो क्राइम तो क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट भी है। क्या unlawful assembly criminal breach of trust नहीं कर सकती है? क्या IPC में कहीं भी ऐसा लिखा है कि unlawful assembly criminal breach of trust नहीं कर सकती? जहां पर एक व्यक्ति क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट कर सकता है, सौ लोग मिलकर नहीं कर सकते हैं क्या? किसी प्रॉपर्टी के रिस्पेक्ट में क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट एक से ज्यादा लोगों के माध्यम से नहीं हो सकता है क्या? पॉसिबिलिटी है कि नहीं है? ऑप्शन सी नो डाउट आपका ऑप्शन डी यहाँ पर सही है, ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है, लेकिन ऑप्शन बी भी आपको कंसिडर करना पड़ेगा क्योंकि कुछ केसेस में ऐसा हो सकता है कि अनलॉफुल असेंबली ने criminal breach of trust create करा हो। अब पहले जब एक्ट कर रहे हैं उस टाइम अनलॉफुल असेंबली ना हो, लेकिन क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट करते करते उनका फॉर्मेशन हो गया अनलॉफुल असेंबली में, ऐसे केसेस आएंगे तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है इंटरप्रिटेशन का कि इनको भी वहां पर कवर करना है, ठीक है, ठीक है, हाँ जी बिल्कुल। मिस अप्रोप्रिएशन अगर कर रहे हैं या कन्वर्ट कर रहे हैं, अनलॉफुल असेंबली भी तो बेईमानी से मिस अप्रोप्रिएट कर सकती है या कन्वर्ट कर सकती है, या वो सारे ईमानदार ही होंगे? लिखा है कहीं पर कि जितने अनलॉफुल असेंबली में होंगे सारे ईमानदार ही होंगे, ऐसा तो कुछ नहीं कहा गया है कहीं पर भी, राइट, राइट और नॉट? ये जितने लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं? खाना वाना खा रहे हैं क्या? यार भूख तो मुझे भी लग रही है। आ जाओ अगले सवाल पर। अब IPC के अनुसार एक्सटॉर्शन क्या होता है? एक्सटॉर्शन क्या होता है? थोड़े बहुत डेफिनेशंस पर सवाल है यहाँ पर कि ऑफेंस कौन सा क्या होता है, उसके बाद यहाँ पर डिस्कस करेंगे कि कौन से सिचुएशन में कौन सा ऑफेंस करा गया है। What would be extortion? Extortion क्या होगा? बड़े ध्यान से पढ़िएगा, बहुत ध्यान से पढ़िएगा चारों ऑप्शंस को।
ऑप्शन ए कहता है causing fear of injury to another person. अगर आप यहाँ पर एक्सटॉर्शन की डेफिनेशन को देखते हैं तो option A partially partially correct हो सकता है, क्योंकि एलिमेंट ऑफ फियर होता है एक्सटॉर्शन में, आप सामने वाले को डराते हो एक्सटॉर्शन में, राइट। अगर ऑप्शन बी देखो तो dishonestly inducing a person to deliver property, यहाँ पर किसी व्यक्ति को डिसऑनेस्टली इंड्यूस करा जा रहा है कि वो अपनी प्रॉपर्टी डिलीवर करे, राइट। ऑप्शन सी कहता है obtaining property from another by threatening to accuse them of an offence, या फिर option D unlawfully confining a person against their will. Unlawful confinement तो नहीं होगा, रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट नहीं होगा मतलब। अच्छा, तो हमारे पास तीन ऑप्शन आ चुके हैं, तीन आंसर्स आ चुके हैं। किसी का कहना है ए, किसी का कहना है बी और किसी का कहना है सी। तो जिसका कहना सी है उसका जवाब बिल्कुल सही है। मैंने आपको बताया कि एलिमेंट ऑफ फियर होता है, लेकिन वो डर किस चीज़ का होता है? वो डर इंजरी का हो सकता है। वो डर जो इंजरी होती है, अगर हम बात करें कि IPC में इंजरी कैसे डिफाइंड है, इंजरी में क्या आता है, तो इंजरी में हमें पता है लीगल इंजरी जो होती है उसमें हार्म होता है, या तो बॉडी को होता है या प्रॉपर्टी को होता है या रेपुटेशन को होता है, राइट। अगर हम बात करें यहाँ पर इंजरी की, if you are talking about injury in the IPC, injury जो है आपकी, इंजरी में होता है हार्म। किसको किसको हार्म होता है? बॉडी को हो सकता है, माइंड को और प्रॉपर्टी को, है ना? ऐसा ही है ना? इंजरी तीनों को भी कॉज हो सकती है यहाँ पर। अब यहाँ पर क्या दिया है, फियर ऑफ इंजरी अपने आप में ठीक है। अगर आपके सामने ऑप्शन सी नहीं है तो आप ऑप्शन ए को मार्क करेंगे, लेकिन अगर आपके सामने ऑप्शन सी है जहां पर क्या हो रहा है कि यहाँ पर किसी व्यक्ति को डराया जा रहा है, थ्रेटनिंग है, एलिमेंट ऑफ फियर मिल गया, पहला की इंग्रेडिएंट हमें एलिमेंट ऑफ फियर मिल गया। यहाँ पर थ्रेटन करा जा रहा है, क्या थ्रेटन कर रहे हैं कि आप पर हम दोष लगा देंगे, इल्जाम लगा देंगे किसी अपराध का, हम आपको अक्यूज कर देंगे किसी ऑफेंस के लिए। यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, अगर किसी को आप धमकी दे रहे हो, सपोज अगर आप सामने वाले को धमकी दे रहे हो कि तुम्हारे ऊपर मैं चोरी का इल्जाम लगा दूंगा, मर्डर का इल्जाम लगा दूंगा, आप उसको डरा रहे हो कि उसकी रेपुटेशन जो है वो खराब हो सकती है, रेपुटेशन खराब हो सकती है, मेंटली आदमी परेशान हो सकता है कि नहीं हो सकता है। या फिर कोई समाज का ऐसा व्यक्ति जिसकी रेपुटेशन बहुत ज्यादा, उसके लिए उसकी रेपुटेशन ही प्रॉपर्टी है, है कि नहीं? अगर यहाँ पर किसी को ऐसे धमकाया जा रहा है और वो आदमी डर करके आपको प्रॉपर्टी दे दे, डर करके आपको प्रॉपर्टी दे दे, चाहे मूवेबल प्रॉपर्टी हो चाहे इमूवेबल प्रॉपर्टी हो, तो इसको एक्सटॉर्शन बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे?
इसको एक्सटॉर्शन बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे? अगर हमें यहाँ पर देखना हो कि एक्सटॉर्शन को ऑप्शन ए ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन कर रहा है या ऑप्शन सी, तो यहाँ पर आपको ऑप्शन सी सेलेक्ट करना चाहिए। अगर ऑप्शन सी नहीं है तो आप ए कर दो, क्योंकि फियर ऑफ इंजरी करा जा रहा है। इंजरी की डेफिनेशन होगी as per the definition given in the Indian Penal Code, और बीएनएस भारतीय न्याय संहिता में भी सेम डेफिनेशन है, सेम, सेम परिभाषा देखने को मिलती है, ठीक है। हाँ जी, <coughs> सॉरी, ऑप्शन बी जो है it is related to theft, theft की बात है यहाँ पर। अब थेफ्ट भी नहीं हो सकता वैसे, यहाँ पर अगर इंड्यूस कर रहे हैं किसी को तो यहाँ पर या तो फ्रॉड कर रहे हैं या यहाँ पर चीटिंग कर रहे हैं, डिसऑनेस्ट इंटेंशन के साथ बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। थेफ्ट में नहीं होगा, ये थेफ्ट नहीं होगा। थेफ्ट क्या है? किसी की परमिशन के बिना हमने किसी प्रॉपर्टी को किसी व्यक्ति की पोजेशन से ले लिया। अगर सिंपल शब्दों में बात करूँ, मेरी पोजेशन में ये पेन है, I have this pen in my possession. अच्छा वाइट में दिख नहीं रहा है, चलो ठीक है, अब दिखा। अब मेरे पास मान लीजिए ये पेन है, अब मैंने पेन को यहाँ पर टेबल पर रख दिया थोड़ी देर के लिए और आप पीछे से आए, आपने मेरी मर्जी के खिलाफ क्या करा मुझे पता लगा नहीं, और आपने इस पेन को अपने साथ लेकर के चले गए। अब ये क्या हुआ, पेन की चोरी हो गई ना। किसी चीज़ को ओनर की, जिसके पास भी पोजेशन है, उसका उसकी पोजेशन से बाहर मूव कर दिया गया है विदाउट हिज परमिशन, उनकी परमिशन के बिना, उनकी जानकारी के बिना, उनकी पोजेशन में से दूर कर दिया गया है। दैट इज थेफ्ट, ये थेफ्ट होता है। तो अगर ऑप्शन सी नहीं है तो आप ऑप्शन ए सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। ऑप्शन ए अपने आप में पूरा नहीं है, ऑप्शन ए अपने आप में फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट ही एक्सप्लेन करता है, ठीक है। Option is not complete in itself. Clear है ये बात? Is this clear? इतना क्लियर है? इतने में किसी को कोई दिक्कत, कोई दिक्कत, कोई परेशानी बताइए। चलें आगे, चलो आगे चलते हैं। अगला सवाल है कि रॉबरी की परिभाषा कैसे दी गई है, रॉबरी को कैसे समझाया गया है IPC में? How is robbery defined in the IPC? अब यहां पर ऑप्शन ए कह रहा है कि थेफ्ट कमिट करा जा रहा है बाय यूजिंग फोर्स और फियर ऑफ इंजरी। ऑप्शन बी कह रहा है dishonestly misappropriating property. Option C कह रहा है obtaining property by making false claims. Option D कह रहा है unlawful assembly with the intent to commit a crime. ये सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर दिए जा रहे हैं। रॉबरी क्या होगी? रॉबरी क्या होती है? थेफ्ट होता है चोरी, थेफ्ट होता है चोरी, ठीक है। उसके बाद रॉबरी होती है लूट, और डकैती तो डकैती ही होती है, चाहे अंग्रेजी में हो चाहे हिंदी में हो, ठीक है। दो ऑप्शन आ चुके हैं हमारे पास, दो आंसर, तीन आंसर आ चुके हैं। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है, ऑप्शन ए यहाँ पर सही जवाब है। जब यहाँ पर चोरी करी जा रही हो, और चोरी कैसे करी जा रही है, फोर्स का इस्तेमाल करके, ताकत का इस्तेमाल करके, या फिर डरा करके, इंजरी के लिए डरा करके यहाँ पर कि कोई इंजरी कॉज हो जाएगी, अगर उसके साथ चोरी करी जाए, इट विल बी रॉबरी। फिर आप बोलेंगे कि फियर ऑफ इंजरी है तो थेफ्ट क्यों? थेफ्ट में तो विदाउट परमिशन हम किसी की ले रहे हैं प्रॉपर्टी, राइट और नॉट? ये कंफ्यूजन आ रहा है माइंड में?
कि हम तो यहाँ पर बिना परमिशन के ले रहे हैं ना प्रॉपर्टी को, राइट? तो थेफ्ट क्यों आ रहा है यहाँ पर? अगर फियर ऑफ इंजरी कॉज कर रहे हैं तो थेफ्ट में कैसे आएगा? थेफ्ट और फियर ऑफ इंजरी एक साथ कैसे एग्जिस्ट करेंगे? किसी के पास कोई एक्सप्लेनेशन है इस बात का, या मैं ही दूं? सारी चीजें मैं ही बताऊं यहाँ पर? कुछ बताएंगे आप लोग भी? ये सब कुछ मैं ही बताऊं? हाँ मदन जी, ऑप्शन ए होगा, सही बात है, सारे लोग सही कह रहे हैं, ऑप्शन ए तो होगा, लेकिन बेटे, लेकिन बताइए थेफ्ट के साथ फियर ऑफ इंजरी कैसे? मैं यहाँ पर पढ़ा रही हूँ, आप पीछे से आए, पेन लेकर के चले गए, मेरा मोबाइल फोन, मेरा पर्स, कुछ भी लेकर के चले गए। फियर ऑफ इंजरी के साथ करेंगे तो रॉबरी हो जाएगी, लेकिन फियर ऑफ इंजरी कैसे करा जाएगा थेफ्ट में? एनी आइडिया? सोचिए, कोई एग्जाम्पल आ रहा हो माइंड में, कोई केस आ रहा हो माइंड में, एनीथिंग, कुछ भी माइंड में आ रही हो, बताइए। हाँ ए तो है, ए तो है, लेकिन कैसे होगा मैं बताती हूँ। मान लीजिए ये एक कमरा है, दिस इज अ शॉप, ये एक दुकान है, दुकान में शॉपकीपर हैं, कस्टमर्स हैं, ठीक, बिल्कुल बहुत बढ़िया। गन पॉइंट पर थेफ्ट हो रहा है, गन पॉइंट पर थेफ्ट किया जा रहा है। अब यहाँ पर शॉप में शॉपकीपर हैं और कस्टमर्स हैं, ठीक है। अब कुछ लोग, दो तीन लोग यहाँ पर घुसते हैं बंदूक के साथ या कुछ हथियार लेकर के। अगर किसी ने गैंग्स ऑफ वासेपुर देखी हो तो उसमें इसका एग्जाम्पल बहुत अच्छा है, वो बंदूक ब्लेड लेकर के जाता है ना, क्या लेकर के जाता है दुकान में जाकर के, उनकी तिजोरी की चाबी लेकर के चला आता है, राइट। अगर ऐसा कोई काम करा जा रहा है कि यहाँ पर आदमी को पता ही नहीं है कि क्या क्या गया, अपनी मर्जी से डिलीवरी नहीं करी है। एक्सटॉर्शन में क्या होता है, there is delivery of property, भले ही सामने वाला जबरदस्ती दे रहा हो, उसकी इच्छा नहीं हो देने की, वो मजबूर है देने के लिए, विवश है देने के लिए, that is a different thing, ठीक है। एक्सटॉर्शन में देयर इज डिलीवरी, थेफ्ट में टेकिंग होती है, थेफ्ट में टेकिंग होती है। एक्सटॉर्शन में हमेशा, एक्सटॉर्शन में every time there is delivery of property, हमेशा क्या होगा, डिलीवरी होगी। और थेफ्ट में क्या होगा, थेफ्ट में टेकिंग होगी, यहाँ पर हम ले रहे हैं, जबरदस्ती ले रहे हैं, रोक पाओ रोक लो, लेकर के भाग जाएंगे, वॉट एवर वॉट एवर। रॉबरी के लिए पांच पर्सन जरूरी नहीं है, रॉबरी के लिए पांच पर्सन जरूरी नहीं है, डकैती के लिए पांच लोग जरूरी हैं, पांच लोगों से कम में डकैती नहीं होती है, ठीक है। हाँ जी, फोर्सिबली लेकर के जा रहे हैं, डरा करके लेकर के जा रहे हैं, अलग बात है, ठीक है, क्लियर? हाँ जी, हाँ जी, क्लियर है। ऑप्शन है यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा। तो मुझे लग रहा है बहुत ही बेसब्री से इंतजार हो रहा है हमारे सर्कमस्टांसेस वाले क्वेश्चंस का, बस आने ही वाले हैं। लेकिन उससे पहले बता दीजिए पब्लिक न्यूजेंस क्या होता है IPC के अनुसार? What is public nuisance as per IPC? IPC के हिसाब से पब्लिक न्यूजेंस क्या होगा?
What is public nuisance as per IPC? Intentionally किसी व्यक्ति की डेथ कॉज करी जा रही है, मुझे तो लगता है मर्डर होना चाहिए। ऑप्शन बी कह रहा है unlawful assembly with the intent to commit a crime. Option C any act that causes inconvenience or damage to the public. Option D, the intentional spreading of false information to damage a person's reputation. Again, आप लोग सारे सी तो बता रहे हो, सही जवाब है C. C is not wrong, C is the correct answer over here. लेकिन क्या ऑप्शन बी इसमें नहीं आ सकता है? क्या अनलॉफुल असेंबली पब्लिक न्यूसेंस कॉज नहीं कर सकती है? ये एक रास्ता है, ये एक स्ट्रीट है, ये एक गली है, ठीक है। अब यहाँ पर अनलॉफुल असेंबली ने घेराव कर रखा है, यहाँ पर जो है, ठीक है, घेराव कर रखा है, लोगों को आने जाने में दिक्कत हो रही है। क्या अनलॉफुल असेंबली पब्लिक न्यूसेंस नहीं कर सकती है? या कहीं पर लिखा है कि पब्लिक न्यूसेंस अकेला व्यक्ति ही कर सकता है, गुट में, ग्रुप में लोग पब्लिक न्यूसेंस नहीं कर सकते, क्या ऐसा कहीं कहा गया है? बताइए। ऑप्शन सी सही है, ऑप्शन सी सही है। कोई एक्ट जो यहाँ पर इनकन्वीनियंस कॉज कर रहा हो या डैमेज कर रहा हो पब्लिक को, that is true, public nuisance हो जाएगा। लेकिन unlawful assembly can always cause public nuisance. ऐसा नहीं है कि unlawful assembly public nuisance cause नहीं कर सकती है, राइट? क्लियर है? Is that clear? चलो लेट्स मूव फॉरवर्ड, आगे बढ़ते हैं, आगे चलते हैं। अब रैश ड्राइविंग कैसे डिफाइन करी गई है IPC में? अब जैसे घर वाले डिफाइन कर देते ना, बहुत ही लापरवाही से गाड़ी चलाई, क्या वही डेफिनेशन है IPC में या कुछ अलग है? बताइए, क्या वही डेफिनेशन है IPC में भी और is there something different in IPC? तो कन्हैया जी कहीं पर लिखा नहीं है तो क्या अनलॉफुल असेंबली पब्लिक न्यूसेंस कर सकती है ना? अगर कोई अनलॉफुल असेंबली और कोई काम नहीं करा है, बदतमीजी नहीं करी, पब्लिक न्यूसेंस ही करा है, तो अनलॉफुल असेंबली को आप जज बनने के बाद पब्लिक न्यूसेंस के लिए तो पनिश कर सकते हो ना, या नहीं कर सकते? Please lock B. रिया जी भी बी कह रही हैं, सौम्या जी भी बी कह रही हैं, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। जैसे ही डेफिनेशन घर वाले बताते हैं वैसे ही डेफिनेशन यहाँ पर IPC बताता है। किसी गाड़ी को रेकलेसली, रेकलेसली का मतलब क्या है? केयरलेसली, हमें यार कोई होश नहीं है, वी आर नॉट केयरफुल, ठीक है। एंडेंजर करते हुए ह्यूमन लाइफ को अगर किसी गाड़ी को ड्राइव करा जा रहा है उसको रैश ड्राइविंग कहा जाता है। चलिए, मैन स्लॉटर क्या होता है IPC के अनुसार? What is known as manslaughter? वैसे तो ये अमेरिकन टर्म है, लेकिन अगर IPC में हमें बताना हो कि मैन स्लॉटर कहाँ पर पनिशेबल है, देखो भले भाई मैन स्लॉटर जो शब्द है वो अमेरिका में पनिशेबल है, लेकिन अगर क्राइम है तो हिंदुस्तान में भी किसी न किसी प्रावधान में तो पनिशेबल होगा ना, किसी न किसी चीज़ में तो इसकी पनिशमेंट मिलती होगी। ऐसा तो है नहीं कि ये क्राइम खाली अमेरिका में होता है, India में भी तो मैन स्लॉटर होता है, है कि नहीं? What is manslaughter? किसी न किसी नाम से जाना होता जाता होगा, तो वही पूछा गया है कि मैन स्लॉटर क्या होता है as per IPC, according to IPC. बताइए क्या होगा? सोना जी कह रही है ऑप्शन सी, कन्हैया जी कह रहे हैं ऑप्शन सी। श्योर हैं आप? लिखा है अनइंटेंशनल क्लिनिंग किलिंग। बिंदु जी कह रही है B, causing death by negligence. Negligence से डेथ कॉज कर दी तो मैन स्लॉटर हो जाएगा। सारे लोग बताइए। सौम्या जी और तेजा जी का जवाब है ऑप्शन ए, बाकी सब लोग यहाँ पर सी कह रहे हैं, बी और सी कह रहे हैं। स्लॉटर का मतलब क्या होता है? स्लॉटर का मतलब क्या होता है? स्लॉटर का मतलब होता है काउ स्लॉटर हो रही है, गोट स्लॉटर हो रही है, काट दिया जा रहा है। स्लॉटर का मतलब यही होता है ना, या कुछ और होता है स्लॉटर का मतलब? स्लॉटर का मतलब काट देना ही तो है, या नहीं? अगर किसी को काटा जा रहा है तो ग्रीवियस हर्ट तो नहीं होगा, अनइंटेंशनल किलिंग भी नहीं होगी। किसी को काट देने के लिए इंटेंशन चाहिए, आप ऐसे ही किसी को मजाक मजाक में काट नहीं दोगे, है ना? You can not just cut somebody up, ऐसे नहीं हो सकता है कि आप एकदम से किसी को काट दो यूं ही, राइट? अनइंटेंशनल किलिंग नहीं होती है, ठीक? अनइंटेंशनल के पॉइंट पर गलत है, आगे के पॉइंट पर गलत नहीं है, ठीक है? क्राइम के कमीशन के दौरान अगर किसी को मार दिया वो स्लॉटर में आ जाएगा, मैन स्लॉटर में आ जाएगा, लेकिन अनइंटेंशनल वाला जो पार्ट है वो नहीं आएगा। मैन स्लॉटर में अनइंटेंशनल वाला पार्ट नहीं आएगा, ठीक है? इंटेंशनल किलिंग हो रही है किसी व्यक्ति की, it should be option A. यहाँ पर किसी को मारा जा रहा है, किसी को काटने के लिए हमें इंटेंशन तो चाहिए, किसी को काटने के लिए इंटेंशन तो चाहिए ना भाई। ऐसे ऐसे मजाक मजाक थोड़ी ना किसी को काट दोगे, कहने को कुछ भी कह दीजिए, ऐसे काटा थोड़ी जा सकता है किसी को, राइट?
अगर यहाँ पर अगर यहाँ पर अनइंटेंशनल ना लिखा हो, यहाँ पर लिखा हो killing of another person during the commission of crime, तो ये सही हो जाता, तो ऑप्शन सी भी सही हो जाता। बट क्योंकि यहाँ पर अनइंटेंशनल लिख दिया गया है, अगर यहाँ पर सिर्फ किलिंग ऑफ अनदर पर्सन होता, मैन स्लॉटर डिफाइंड नहीं है। मैन स्लॉटर का मतलब होता है किसी को काट देना, किसी की हत्या कर देना। तो किसी की हत्या कर देने को हिंदुस्तान में IPC में मर्डर कहते हैं, अमेरिका में इसको मैन स्लॉटर कहते हैं, वहां पर मर्डर नहीं कहते, मैन स्लॉटर कहते हैं, ठीक है। इंडिया में मैन स्लॉटर नहीं कहते, मर्डर कहते हैं। ये डिफरेंस है, बेसिक डिफरेंस है दोनों में, ठीक है। क्लियर है बेटा, समझ में आ रहा है ना सबको? क्लियर है? किसी को कोई दिक्कत, कोई परेशानी? मैं देख रही हूँ लाइक की संख्या तो बढ़ नहीं रही है, ऐसा क्यों हो रहा है? एक और सवाल डेफिनेशन बेस्ड, केस law किस पॉइंट पर? मर्डर का केस law, मर्डर का केस law बताओ, मर्डर का केस law बताऊं, किसका केस law बताना है? What does rape entail according to the IPC? IPC के अनुसार रेप की परिभाषा क्या होगी? रेप में क्या आएगा? Unlawful sexual intercourse with a person against their will, या फिर option B engaging in consensual sexual activity with a minor, या फिर option C causing grievous hurt during a sexual encounter, या फिर option D inducing a person to deliver property by deceiving them, so that we can refer. अच्छा, केस लॉस के लिए क्लासेस ले आओ, ऐसा कह रहे हैं कि केस लॉस के लिए एक अलग से क्लास ले आऊं जिसमें हम खाली केस लॉस किया करें, ऐसा कह रहे हो तो फिर तो बहुत मजा आएगा अगर ऐसा सीरीज आ जाए तो, है नहीं? रिया जी कह रही हैं ए। क्या वुमन लिखा होना जरूरी नहीं है, फीमेल लिखा होना जरूरी नहीं है रेप के लिए? क्या इन दोनों में से कोई लिखा होना जरूरी नहीं है? अगर रेप के ऑफेंस की हम बात कर रहे हैं, क्या इन दोनों में से कोई एक टर्म हमें नहीं चाहिए? किसी का भी पर्सन हो सकता है, it could be any person. हाँ, ऑप्शन ए को लॉक करा जाएगा, बिल्कुल करा जाएगा, लेकिन सोचिए और मुझे बताइए, क्या फीमेल या वुमेन के लिए कुछ नहीं है? Very good Shimi, very precise. Option भी तो है ही, ऑप्शन भी तो है ही।
हंड्रेड परसेंट है। अगर किसी माइनर के साथ कंसेंट के साथ भी सेक्सुअल एक्टिविटी परफॉर्म करी जा रही है तो IPC बोलता है minor can not give consent, minor consent दे ही नहीं सकता है। माइनर अगर कंसेंट दिया तो वो वॉइड है, शून्य है, उसका कोई प्रभाव नहीं होगा। Minor's consent is not valid. तो बी तो होना ही होना है। What about option A? Option A के बारे में क्या कहना चाहेंगे? ओनली वुमेन और फीमेल? अगर हम IPC की बात करें तो पहले पहले रेप जो होता था सिर्फ और सिर्फ महिला के साथ या फीमेल चाइल्ड के साथ परफॉर्म करा जा सकता था, क्योंकि वो बात करता था इंसर्शन ऑफ पीनिस की। लेकिन उसके बाद अमेंडमेंट्स आए हैं 2013 में, 2018 में, राइट। पहले अगर किसी मेल के साथ रेप या कोई सेक्सुअल ऑफेंस कमिट करा गया है तो उसको कवर करा जाता था सेक्शन 377 में, 377 में अननेचुरल ऑफेंसेस में, राइट। पहले ये होता था, बट अभी क्या है, अभी तो खैर बीएनएस आ चुका है, भारतीय न्याय संहिता आ चुका है। बेटे अगर इसका इंटरप्रिटेशन करेंगे, अगर इसका इंटरप्रिटेशन करना चाहते हैं हम, तो हमें पता है कि IPC में डेफिनेशन दी हुई है पर्सन की। पर्सन की डेफिनेशन दी है IPC में। पर्सन में कौन आता है? एनी ह्यूमन बीइंग, मेल हो या फीमेल हो। खत्म बात, खत्म बात। ऑप्शन ए भी लगाओ और ऑप्शन बी भी लगाइए, दोनों लगाइए। अगर वुमेन है भी तो भी, तो भी यहाँ पर पर्सन की डेफिनेशन में तो मैन और वुमेन दोनों आ गए। पर्सन बोला है, ठीक। माइनर के साथ हो तो फिर तो रेप तो है ही, माइनर के कंसेंट का कोई मतलब ही नहीं है जब, है ना। चलिए let's move forward to the next question. Cheating by personation क्या होती है? What is cheating by personation in the IPC? थोड़ा सा बस और सब्र कर लीजिए, इस पर तो सारे अप्लाइड क्वेश्चंस ही हैं। इसके बाद कोई सेक्शन नंबर नहीं पूछूंगी आपसे, कुछ नहीं पूछूंगी कि किस चीज़ के लिए कितनी सज़ा मिलती है, वो सब रट लो। समझने वाली चीज़ों को हम यहाँ पर एमसीक्यूज के फॉर्म में करेंगे सो दैट हमारी प्रैक्टिस हो और हमारे जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनकी ब्रशिंग हो जाए। बताइए, प्लीज लॉक ऑप्शन ए।
सौम्या जी का भी कहना है, रिया जी का भी कहना है, deceiving someone by pretending to be another person. सही बात है, क्योंकि बाकी तीनों ऑप्शन तो है नहीं, तो ऑप्शन ए को यहाँ पर लॉक कर दिया जाता है क्योंकि बाकी तीनों ऑप्शंस को हम डिस्कस कर चुके हैं। These are different offences. Abduction क्या होता है as per IPC? What is meant by abduction in the IPC? Lock कर दिया, लॉक कर दिया कन्हैया जी, आपने कहा और हमने लॉक कर दिया। जा भी आपके पास, ठीक है। अब बताइए एबडक्शन क्या होता है एज पर IPC? एबडक्शन क्या होता है? What is abduction as per IPC? एक चीज बताना चाहूंगी, किडनैपिंग जो होती है उसी का, किडनैपिंग जो होती है वो किसकी हो सकती है? फीमेल के केस में, फीमेल के केस में लेस देन 18 इयर्स, मेल के केस में लेस देन 16 इयर्स, राइट। और तीसरी होती है फ्रॉम लॉफुल गार्जियनशिप, ठीक है। अब इसी किडनैपिंग का रूप होता है एबडक्शन। किडनैपिंग ही होती है, इसको एबडक्शन बोला जाता है। एबडक्शन में, एबडक्शन में वही सेम चीज होती है जो कि किडनैपिंग में होती है। बिल्कुल ऑप्शन भी बिल्कुल करेक्ट है यहाँ पर आपका, option B is the correct answer over here. Unlawfully किसी को लेकर के जा रहे हैं या डिटेन कर रहे हैं किसी व्यक्ति को अगेंस्ट देयर विल. अब यहाँ पर अगर 18 वर्ष से ऊपर किसी भी व्यक्ति के साथ ऐसा करा जाता है तो उसको किडनैपिंग नहीं बोलते हैं। It is not known as kidnapping. उसको यहाँ पर क्या बोलते हैं? उसको एबडक्शन बोला जाता है एज पर IPC. IPC के अनुसार उसको एबडक्शन बोला जाता है। क्लियर? ठीक है, अभी क्लास चलेगी, अभी 30 40 एक घंटे में, एक घंटे तो क्लास चलेगी अभी आपकी, ठीक है। देखते हैं जितना कर पाएंगे उतना करेंगे, ठीक है। किडनैपिंग के लिए there is age limit, kidnapping के लिए एज लिमिट है, फीमेल के लिए लेस देन 18 इयर्स एंड मेल के लिए लेस देन 16 इयर्स, ठीक है। क्लियर? सभी को क्लियर है बेटा? चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्रिमिनल इंटिमिडेशन क्या होता है according to IPC? What does criminal intimidation entail according to the IPC? जल्दी जल्दी से कर लो ताकि हम आगे बढ़ें। अप्लाइड क्वेश्चंस पर हमें आना है, जल्दी जल्दी से कर लीजिए। बताइए क्रिमिनल इंटिमिडेशन क्या होता है अकॉर्डिंग टू IPC? क्या होना चाहिए?
चंदन जी ऑप्शन जी तो है ही नहीं मेरे पास, ऑप्शन जी तो है ही नहीं। कन्हैया जी का कहना है ऑप्शन ए, रिया जी का भी कहना है ऑप्शन ए। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सारे लोग बिल्कुल बहुत तरक्की कर रहे हैं आप लोग। ऑप्शन ए यहाँ पर सही जवाब होगा। यहाँ पर किसी को डरा रहे हैं टू कॉज डेथ की, यहाँ पर हत्या कारित कर देंगे या ग्रीवियस हर्ट कॉज कर देंगे किसी व्यक्ति को। अगर ऐसा किया जा रहा है तो मतलब क्या हो रहा है, क्रिमिनली इंटिमिडेट कर रहे हैं। इंटिमिडेशन क्या है? डराना, किसी को इन्फ्लुएंस करना, ठीक है। क्रिमिनल तरीके से करा जा रहा है, धमकी दी जा रही है, ठीक है। नहीं, ऑप्शन डी नहीं होगा, ऑप्शन डी नहीं होगा शिमी जी, सोना जी, ऑप्शन डी नहीं होगा। ऑप्शन डी कह रहा है एंटरिंग और remaining on one person property without permission. किसी के प्रॉपर्टी पर आपने एंट्री कर दी, प्रवेश कर लिया और उसकी प्रॉपर्टी में आप रिमेन कर जा रहे हैं, आप स्टे कर जा रहे हैं उसकी प्रॉपर्टी में, it will be known as criminal trespass. ये आपका क्रिमिनल ट्रेसपास होता है, किसी की प्रॉपर्टी पर बिना परमिशन एंटर कर जाना या फिर वहां पर रह जाना, this is known as criminal trespass, ठीक है। ये क्रिमिनल ट्रेसपास होता है, इसके लिए अलग से सजा है IPC में, ठीक है, ठीक है। चलिए लेट्स मूव फॉरवर्ड, अगले सवाल पर चलते हैं। अटेम्प्ट टू कमिट सुसाइड क्या होता है भाई? खुदकुशी करने का प्रयास क्या होता है? What is attempt to commit suicide as per IPC? बताइए जल्दी से बताइए, बताइए, सोचिए, सोच के बताइए। सौम्या जी पाँच सौ छह में है क्रिमिनल इंटिमिडेशन, 506 में है, 506 ऑफ IPC, IPC के 506 में है। 447 में है criminal trespass. Please lock option C. Riya ji का भी कहना ऑप्शन सी है, नाइमा जी का भी कहना ऑप्शन सी है, ठीक है। आप सारे लोगों का कहना है ऑप्शन सी। ओके सोना जी, सीधी सी बात है, अनसक्सेसफुल अटेम्प्ट होगा ना, यहाँ पर हम सुसाइड करने चले और अगर अपने प्रयास में सफल हो गए तो फिर तो कोई मतलब ही नहीं बनता है पनिश करने का, कोई मतलब ही नहीं बनता है पनिश करने का। जहां पर डेथ होगी वहां पर तो कुछ किया ही नहीं जा सकता है। जहां पर अपनी मृत्यु कारित करने के, खुदकुशी करने के प्रयास में असफल रहे हैं, जहां पर खुदकुशी करने के प्रयास में असफल रहे हैं, वहां पर ही उसको कह सकते हैं attempt to commit suicide. Ma'am who would report attempt to commit suicide? देखिए रिपोर्टिंग इसकी होती है अगर कोई भी आत्महत्या करने की कोशिश करता है, अगर पुलिस के पास ये इन्फॉर्मेशन कहीं से भी आ जाए, कोई भी उनको बता दे तो वहां पर केस बन जाता है, ठीक है, वहां पर वो पनिशेबल होता है। लेकिन जब से आपका मेंटल हेल्थ केयर एक्ट आ गया है 2017 का।
वो कहता है कि अटेम्प्ट टू कमिट सुसाइड के मामले में कोई सजा नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आपका IPC is a general law, IPC आपका जनरल law है और मेंटल हेल्थ केयर एक्ट आपका स्पेशल law है। तो मेंटल हेल्थ केयर एक्ट कहता है कि अगर कोई भी व्यक्ति यहाँ पर सुसाइड करने का प्रयास करता है, सुसाइड करने की कोशिश करता है, तो उसको सजा नहीं मिलनी चाहिए। How does this crime come into light? किसी को भी किसी के इसके बारे में पता चल गया तो कोई भी इसकी रिपोर्टिंग कर सकता है। अब ऐसे ही सवाल उठता था सेक्शन 377 पर, किसी को क्या पता कि बंद कमरे में अननेचुरल ऑफेंसेस हो रहे हैं, क्या हो रहा है, होमोसेक्सुअल ऑफेंसेस हो रहे हैं, क्या हो रहा है, जो भी कुछ हो रहा है, ऐसे तो किसी के पास जानकारी का कोई स्रोत ही नहीं है। लेकिन अगर किसी को पता चल रहा है, उस चीज़ की पुष्टि हो जाए तो केस बनता है, ठीक है। Please lock option C. Riya ji का कहना है ऑप्शन सी, कन्हैया जी भी कह रहे हैं ऑप्शन सी, बिल्कुल सही बात है, ऑप्शन सी यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि एडल्ट्री में सेक्सुअल इंटरकोर्स होता है किसी ऐसे व्यक्ति के साथ जो कि स्पाउस नहीं है, किसी मैरिड पर्सन का होना जरूरी है, ठीक है। तो voluntarily engaging sexual intercourse with a person who is not one's spouse, ये आपको देखने को मिलता था सेक्शन 497 में। अब एज अ क्राइम इसको स्ट्राइक डाउन कर दिया गया है, but it remains a ground for divorce. Divorce का ग्राउंड अभी भी एंड रिफ्यूजल ऑफ मेंटेनेंस, मना कर सकते हैं कि नहीं मेंटेनेंस नहीं मिलेगा, ठीक है, मेंटेनेंस यहाँ पर मना करा जा सकता है एडल्ट्री के ग्राउंड पर, ठीक है। Now adultery is not punishable, लेकिन यहाँ पर डिवोर्स क्लेम कर सकते हैं और मेंटेनेंस देने से मना कर सकते हैं कि कोई मेंटेनेंस यहाँ पर नहीं दिया जाएगा। Let's move to the next question. Criminal force क्या होता है? What does criminal force entail according to the IPC? IPC के अनुसार क्रिमिनल फोर्स क्या होता है? अब इस सवाल का जवाब दीजिए, सोच करके बताइएगा आराम से, कोई जल्दबाजी नहीं, बहुत आराम से बताइए। Only Hindu law, both in Hindu and Muslim law? भाई हिंदू एंड मुस्लिम law की बात नहीं है कि नहीं है जी, यहाँ पर IPC आपका जनरल law है जो कि सब पर एप्लीकेबल है। जहां तक बात है मुस्लिम law की, तो Muslim law does not allow adultery, bigamy allow करता है मुस्लिम law, एडल्ट्री अलाउ नहीं करता है मुस्लिम law, है ना। Bigamy is allowed, not adultery. Adultery क्या होता है? अब यहाँ पर एक हस्बैंड है, एक वाइफ है, एक हस्बैंड है और एक वाइफ है। अब एडल्ट्री ये कहती है कि वाइफ यहाँ पर किसी थर्ड पर्सन के साथ जो है सेक्सुअल रिलेशंस नहीं बना सकती। अगर यहाँ पर वाइफ ने किसी के साथ सेक्सुअल रिलेशंस बनाए तो यहाँ पर हस्बैंड केस कर सकते हैं, एडल्ट्री का चार्ज लगा सकते हैं जिस व्यक्ति के साथ रिलेशन बनाए जाए। तो मुस्लिम law ऐसा परमिट नहीं करता है, मुस्लिम law इसकी इजाज़त नहीं देता है। मुस्लिम law हस्बैंड को ये इजाज़त देता है कि आप एक से ज़्यादा शादियाँ कर सकते हैं, you can marry up to four times, लेकिन और किसी चीज़ के लिए अलाउ नहीं करता है, एडल्ट्री के लिए अलाउ नहीं करता है। अच्छा, सारे लोग जो है ए बोल बी बोल रहे हो, ठीक है। अगर कोई प्रॉपर्टी के साथ ऑफेंस कमिट करने के लिए फोर्स लगा रहा है तो वो क्रिमिनल फोर्स नहीं होगा, वो क्रिमिनल फोर्स नहीं होगा। ऑफेंस अगेंस्ट प्रॉपर्टी करने के लिए अगर क्रिमिनल फोर्स यूज करा जाए, क्या वो क्रिमिनल फोर्स नहीं होगा? खाली पर्सन के लिए क्रिमिनल फोर्स होता है? कहाँ लिखा है ऐसा? कौन से सेक्शन में लिखा है? वेयर इज इट रिटन? कहाँ लिखा है बेटे ऐसा बताइए, कहाँ लिखा है कि प्रॉपर्टी के लिए अगर फोर्स लगाया तो क्रिमिनल फोर्स नहीं होगा? कौन कहता है? आपने कहा है, क्या कहा है आपने कन्हैया जी? 350 में श्योर है? लॉक किया जाए? बहुत बढ़िया, all of you are correct. Section 350, section 350 says कि यहाँ पर फोर्स का अगर इस्तेमाल करा जा रहा है to commit an offence against a person, इसको आप बोलेंगे क्रिमिनल फोर्स, इसको क्रिमिनल फोर्स बोला जाएगा। करेक्ट, इसको क्रिमिनल फोर्स बोलेंगे, ठीक है। प्रॉपर्टी के लिए फोर्स अप्लाई करा जाएगा तो that is not criminal force, वो मिसचीफ हो जाता है। क्रिमिनल मिसअप्रोप्रिएशन क्या होता है IPC में? बस थोड़ा सा सब्र और फिर सारे अप्लाइड क्वेश्चंस ही हैं। बताइए क्रिमिनल मिसअप्रोप्रिएशन क्या होगा? अब हमें एक्ट तो यहाँ पर पता है, हमारा एक्ट यहाँ पर क्या हो रहा है? मिसअप्रोप्रिएशन का एक्ट हो रहा है। अगर क्रिमिनल माइंडसेट से करा जा रहा है तो क्रिमिनल मिसअप्रोप्रिएशन हो जाएगा, है ना? बहुत ही सिंपल है ये तो, सवाल पूछा ही फिर।
चंदन जी कह रहे हैं बी। अच्छा, कोई मुझे बताएगा कि ए और बी अलग कैसे हैं? How are A and B different? A और बी अलग अलग कैसे हैं? बिल्कुल कन्हैया जी कह रहे हैं ऑप्शन ए, सौम्या जी का कहना है ऑप्शन ए। फर्क क्या है दोनों में बताओ? What is misappropriation? What is misappropriation? Option A यहां पर सही हो जाएगा, मिसअप्रोप्रिएट करना। मिसअप्रोप्रिएट करने का मतलब है किसी चीज को इस्तेमाल कर लेना जैसे कि अपनी खुद की हो। मिसअप्रोप्रिएट करना, किसी चीज का गलत तरीके से इस्तेमाल करना। अगर यहाँ पर मान लीजिए मेरा मोबाइल फोन जो है आपके हाथ में आ जाता है और आप उसको उठा करके रख देते हैं कि मेरे पहुंच से बाहर हो जाए, मैं परेशान हूँ, वो क्रिमिनल मिसअप्रोप्रिएशन नहीं होगा, वो थेफ्ट होगा। अगर आप मेरा मोबाइल फोन ले करके अपने यूज में कन्वर्ट कर लेते हैं, वो मिसअप्रोप्रिएशन कहलाएगा। It will be known as misappropriation. हाँ जी, it has to be converted to one's use, इसलिए यहाँ पर आपका option A would be the correct answer. Option A यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा। अगर डिप्राइव करना चाहते हैं तो रॉन्गफुल लॉस कॉज कर रहे हैं किसी को, that is a different thing. अब आ जाइए रॉन्गफुल रेस्ट्रेंट क्या होता है एज पर IPC. रॉन्गफुल रेस्ट्रेंट को कैसे परिभाषित करा गया है IPC में? खत्म नहीं हो रहा है ना डेफिनेशन वाले क्वेश्चंस। मैं बहुत स्लो हूं या फिर आप लोग बहुत स्लो हैं, दोनों में से कोई तो है जो बहुत स्लो है, है ना? बताइए। Unlawfully confining a person against their will, या फिर preventing a person from proceeding in any direction, या फिर ऑप्शन सी तो नहीं होगा, ऑप्शन डी भी नहीं होगा। वेरी गुड, ऑप्शन बी होगा यहाँ पर, किसी व्यक्ति को रोक दिया जाए किसी दिशा में आगे बढ़ने से। आपको बताए कंफाइनमेंट क्या होता है, चारों दिशाओं से जब रोक दिया जाए, लेकिन मान लो आपको इस तरफ जाना है और इस तरफ आपका रास्ता रोक दिया जाए तो उसको रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट बोलेंगे, गलत तरीके से रोकना बोलेंगे, रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट बोला जाएगा। ठीक है, this would be known as wrongful restraint, right? Clear है?
ऑप्शन बी यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। अगर चारों दिशाओं से रोक देंगे, अगर चारों दिशाओं में रोक देते हैं, इधर भी रोक दिया, इधर भी रोक दिया, इधर भी रोक दिया, इधर भी रोक दिया, तो ये क्या हो जाएगा? रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट हो जाएगा। अगर सिंगल डायरेक्शन में है तो रॉन्गफुल रेस्ट्रेंट कहलाएगा। एक से ज्यादा डायरेक्शन में है रॉन्गफुल रेस्ट्रेंट कहलाएगा। तीन डायरेक्शन में है तो भी रॉन्गफुल रेस्ट्रेंट कहलाएगा। रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट के लिए चार डायरेक्शन होने जरूरी हैं। रॉन्गफुल रेस्ट्रेंट के लिए एक डायरेक्शन भी हो सकता है, तीन डायरेक्शन भी हो सकते हैं, ठीक है। जब तक आपके पास रास्ता है कि आप इस रास्ते ना जाकर के कोई और रास्ता अपना सकते हैं, वो रॉन्गफुल रेस्ट्रेंट कहा जाएगा, रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट नहीं कहा जाएगा, ठीक है। क्लियर? Clear everyone? चलिए let's move forward, next question. According to the IPC, चलो इसको स्किप कर दीजिए, इसको भी स्किप कर दीजिए। चलिए आ जाइए अप्लाइड क्वेश्चंस पर। बहुत हो गया इंतहा, इंतजार, इंतहा हो गई इंतजार की। आ गया आपके लिए अप्लाइड क्वेश्चन यहाँ पर। अमित जी को यहाँ पर बहुत गुस्सा आया और उन्होंने अपने पड़ोसी को एक डंडे से, लाठी से मार दिया, जिससे कि उनके पड़ोसी को सिवियर इंजरीज आई हैं, गंभीर चोटें आई हैं। अमित जी ने यहाँ पर कौन सा ऑफेंस करा है एज पर IPC? IPC के अनुसार अमित जी ने कौन सा ऑफेंस करा है? तो अमित जी बताइए, क्या कर दिया आपने गुस्से में, ये क्या कर दिया बताइए, क्या करा गुस्से में? असॉल्ट करा, ग्रीवियस हर्ट करा, अटेम्प्ट टू मर्डर करा, या फिर culpable homicide not amounting to murder करा? Option B. Okay Saumya ji, Naima ji, Sona ji कह रहे हैं option B. Why not assault? कैसे पता कि ग्रीवियस हर्ट है? क्योंकि इंजरी का कोई डिस्क्रिप्शन तो है नहीं, इंजरी का कोई डिस्क्रिप्शन तो है नहीं। हो सकता है हल्की फुल्की चोट हो जो कि बीस दिन से पहले ही ठीक हो जाए, एक हफ्ते में ही ठीक हो जाए। ओके ओके चंदन जी आगे आ जाइए, फिर आगे आ जाइए, रिफ्रेश करके दोबारा से जुड़ जाइए ताकि आप बिल्कुल हमारे साथ अब एकदम नोक पर चलें। हमारे पास जब इंजरीज का कोई डिस्क्रिप्शन नहीं है तो फिर कैसे कह सकते हैं ग्रीवियस हर्ट है? फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए गुस्से में मार रहे थे, थोड़ा बहुत स्क्रैचेस आ गए, खरोच आ गई, हल्का फुल्का ब्लड आ गया है, उस पर फिटकरी लगा दी गई, तो क्या वो ग्रीवियस हर्ट होगा, वो सिंपल हर्ट होगा? How do you know grievous hurt है? Ma'am but the nature of offence has not been disclosed, how will we classify? Exactly वही बात है ना, वही बात है। अगर ग्रीवियस हर्ट होता तो आपको यहाँ पर विवरण मिलता, डिस्क्रिप्शन मिलता कि किस प्रकार की इंजरी आई है। You do not know किस प्रकार की इंजरी आई है। मर्डर तो हुआ नहीं है, देखो डेथ नहीं हुई है तो culpable homicide not amounting to murder नहीं होगा, अटेम्प्ट टू मर्डर भी नहीं होगा, क्योंकि सिवियर इंजरीज है, सिवियर इंजरीज है, गंभीर चोटें हैं। गंभीर चोटें में कुछ भी हो सकता है। गंभीर चोट में ऐसी भी तो चोट हो सकती है कि हाँ कोई ऑर्गन, कोई जॉइंट खराब नहीं हुआ है, लेकिन जो चोट लगी वो हफ्ते भर में ठीक हो गई। मान लो हफ्ते भर में ठीक हो गई, फिर।
लाठी से सर पे मार दिया था, माथे पे लग गई थी, माथे में से खून आने लगा, फट गई स्किन यहाँ पर। अब यहाँ पर जो है मरहम पट्टी करवा ली, एक हफ्ते में ठीक हो गया, पट्टी उतर गई। सिवियर इंजरी होगी, क्या ये ग्रीवियस हर्ट में आएगा? क्या ये ग्रीवियस हर्ट में आएगा? बताओ, क्यों कह रहे हैं ग्रीवियस हर्ट? क्यों कह रहे हैं ग्रीवियस हर्ट बेटा? डंडे से मारा है, लाठी से मारा है, लाठी से मारा है, यहाँ वहां नील पड़ गया होगा, और क्या होगा? डंडे से किसको किसको बचपन में डंडे से मार पड़ी है, लाठी से किसने किसने मार खाई है, नील पड़ती है। Severe injuries doesn't mean that is grievous hurt. इसके लिए आपको ग्रीवियस हर्ट देखना पड़ेगा। ग्रीवियस हर्ट क्या होता है? ग्रीवियस हर्ट में या तो दांत टूट गया हो, या तो कान से सुनाई देना बंद हो गया हो, या तो आंख डैमेज हो गई हो, तो फ्रैक्चर हो गया हो, या तो इमास्कुलेशन हो गया हो किसी जॉइंट का, नपुंसकता हो गई, कुछ भी ऐसा हुआ हो जो कि इरिवर्सिबल है, या फिर कोई ऐसी चोट पहुंची हो जो कि 20 दिन तक चल रही है, 20 दिन तक सफरिंग हो रही है, आदमी ठीक नहीं हो पा रहा है, 20 दिन तक अपने दैनिक जीवन के कार्य नहीं कर पा रहा है, नॉर्मली नहीं कर पा रहा है, है ना, नॉर्मली नहीं कर पा रहा, उसको ग्रीवियस हर्ट बोला जाता है। क्योंकि यहाँ पर कोई डिस्क्रिप्शन नहीं है तो आप कैसे कहेंगे कि ग्रीवियस हर्ट है? मैं खाली पूछ रही हूँ, कैसे कहोगे ग्रीवियस हर्ट है? बट मर भी तो सकता था, अगर मर सकता था तो ऐसा बता देते ना कि मौत के मुंह से बच करके निकला, फिर तो अटेम्प्ट टू मर्डर लग जाता, फिर तो अटेम्प्ट टू मर्डर लग जाता। अगर ये बात बता देते तो फिर तो हम अटेम्प्ट टू मर्डर लगाते, छोटी मोटी तो हम बात ही नहीं करते। असॉल्ट कैसे होगा? सही बात है, असॉल्ट भी कैसे होगा? बेटे मैं तो सवाल पूछ रही हूँ, ग्रीवियस हर्ट में कैसे आएगा, क्यों आएगा, why do you think grievous hurt में आना चाहिए? आपको क्यों लगता है कि ग्रीवियस हर्ट में आना चाहिए? कोई टूट फूट नहीं हुई है, कुछ खराब नहीं हुआ है, 20 दिन तक अगर कंटिन्यू नहीं कर रही है। हाँ, चैलेंज तो करना पड़ेगा अगर ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए, क्योंकि आधे ज्यादा लोगों का गलत होगा, क्योंकि कमीशन को कुछ और लगेगा, हर बच्चे को कुछ और लगेगा, हर बच्चे को कुछ और लगेगा। ऐसे तो मान लीजिए कि यहाँ पर ये है ए, ये है बी, ठीक है। अब ये डंडा लेकर के गया इसको मारने, ठीक है, और एकदम से इसके सर पे मार दिया, ठीक है, इनके सर पे जाकर के डंडा लगा ऐसे, ठीक है। अब इनके सर से खून बहना शुरू हो गया, कॉन्कशन हो गया, यहाँ पर फूल गया, हो जाता है ना, फूल जाता है, फूल गया। ये भी सिवियर इंजरी है, तुरंत यहाँ पर, तुरंत यहाँ पर हमें ज़रूरत है फर्स्ट एड की, तुरंत आवश्यकता है फर्स्ट एड की। लेकिन 20 दिन से तो पहले ठीक हो जाएगा ना ये आदमी, क्या अपना काम नहीं कर पाएगा? 20 दिन आराम से कर लेगा।
गुड फेथ में तो एक हिट नहीं किया होगा। हाँ, गुड फेथ में तो आके हिट नहीं करा, रेज में करा है, गुस्से में आकर के करा है, गुस्से में आकर के करा है। सिवियर इंजरी ही इसलिए इन इटसेल्फ इज ग्रेव। अच्छा अच्छा सौम्या जी, ऐसा होगा। सिवियर इंजरी लिखा तो आप यहाँ पर ये इंटरप्रेट कर सकते हैं कि किसी व्यक्ति को इफेक्ट कर रही है फॉर मोर देन ट्वेंटी डेज, हम ये प्रिज्यूम कर सकते हैं। समझिएगा इस बात को, इस ऑफेंस को जब रिपोर्ट करवाया जाएगा, जब इस ऑफेंस की रिपोर्टिंग होगी तब इसको यहाँ पर ग्रीवियस हर्ट में रिपोर्ट करा जाएगा, ठीक है। समझिएगा बात को, जिसको चोट लगी है उसको उस टाइम तो बहुत तेज चोट लगी है, जिस समय चोट लगी है उस टाइम तो बहुत ज़्यादा फील हो रहा है दर्द, उस टाइम इसको ग्रीवियस हर्ट में नोट करवाया जाएगा। जो कंप्लेंट फाइल करी जाएगी वो ग्रीवियस हर्ट की फाइल करी जाएगी। ग्रीवियस हर्ट का क्या होता है? मेडिकल एग्जामिनेशन होता है। अगर मेडिकल एग्जामिनेशन में आ जाए कि ग्रीवियस हर्ट नहीं है तो ये आपका केस चला जाएगा सिंपल हर्ट में, ये केस देन आपका जाएगा सिंपल हर्ट में, सिंपल हर्ट का चार्ज बनेगा फिर, ठीक है। बट ये होगा आपका मेडिकल एग्जामिनेशन के बाद, जब आप कंप्लेनेंट हैं, जब आप विक्टिम हैं, तो विक्टिम यहाँ पर जो बोल करके अपनी शिकायत दर्ज कराएंगे उसी पर तो मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। अब यहाँ पर किसी ने किसी को डंडे से मार दे, कोई यहाँ पर बोले कि ये तो मुझ मेरी जान लेना चाहता था, मैं तो अटेम्प्ट टू मर्डर लिखवाऊंगा, तो पुलिस यहाँ पर थोड़ी सी इन्वेस्टिगेशन करके देखेगी कि यहाँ पर एक्चुअल में क्या हुआ है इस केस के फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस में, ठीक है। हाँ जी बिल्कुल, हम प्रिज्यूम नहीं कर सकते हैं। हाँ जी, असॉल्ट में बस एप्रीहेंशन होता है कि मारने वाला है, तब असॉल्ट नहीं होगा, सही बात है, सही बात है, ठीक है, ठीक है। आपको यहाँ पर वेट करना होगा डिस्क्रिप्शन का, इंजरीज का कुछ डिस्क्रिप्शन दिया हो तब आप आंसर करिएगा इसको, ठीक है। ये क्वेश्चन जानबूझकर थोड़ा सा घुमा करके ही लाई थी, जानबूझ करके घुमा के लाई थी, ठीक है, ठीक है। प्रोसीजरल तरीके से कैसे होता है वो मैंने यहाँ पर बता दिया, ठीक है, क्लियर। चलो लेट्स मूव फॉरवर्ड, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। रिया जी के लिए सवाल आ गया यहाँ पर। रिया जी ने यहाँ पर डिस्कवर करा कि उनके जो कलीग्स हैं वो एम्बेजल कर रहे हैं फंड्स को from the company's account and reports it to the authorities. Which section of IPC protects Riya from any legal consequences for her disclosure?
रिया जी को यहाँ पर पता चला कि उनके क्लास वा, उनके साथ वाले ऑफिस वाले यहाँ पर एम्बेजलमेंट कर रहे हैं फंड्स का, फंड्स को चुरा रहे हैं, मिसयूज कर रहे हैं, उनका मिस अप्रोप्रिएशन कर रहे हैं। तो उन्होंने इस बात की कंप्लेंट जाकर के कर दिया अथॉरिटीज को, ठीक है। अब यहाँ पर कौन सा सेक्शन है जो रिया जी को यहाँ पर प्रोटेक्शन देता है, लीगल प्रोटेक्शन, लीगल कॉन्सिक्वेंसेस से प्रोटेक्शन देता है, बताइए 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 क्या होगा। मुझे लगता है मुझे इस क्वेश्चन को कैंसिल करना चाहिए बिकॉज यहाँ पर करेक्ट ऑप्शंस नहीं है, करेक्ट ऑप्शंस नहीं है यहाँ पर। देखो आपको बता दूं यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका होगा सेक्शन 115 ए, 115 ए यहाँ पर आपका सही जवाब होगा। यहाँ पर सारे ऑप्शंस गलत हैं, all the options are wrong here, ठीक है। सेक्शन 115 ए में प्रोटेक्शन होता है विक्टिम को और विटनेसेस को, ये प्रोटेक्शन देता है विक्टिम्स को एज वेल एज विटनेसेस को, इन दोनों को पनिशमेंट या प्रोटेक्शन जो है सेक्शन 115 ए देता है, ठीक है। प्रेस कैंसिल नहीं होगा, बता तो दूँ पूरी बात, अगर बताऊंगे नहीं तो फायदा क्या है, ठीक है। 115 ए है ये। चलिए अगला सवाल विक्रम जी के लिए है। विक्रम जी का यहाँ पर इंटेंशन है कि वो रमेश जी को हार्म कॉज करना चाहते हैं, नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, ठीक है। तो इनको एक लेटर भेजते हैं धमकी देते हुए to harm his family if it doesn't comply with his demands, की मेरी मांगे पूरी नहीं करी तो तुम्हारी फैमिली के साथ बहुत ख़राब कर दूंगा, बहुत गलत कर दूंगा, ऐसा एक लेटर भेजते हैं। तो यहाँ पर इन्होंने कौन सा क्राइम कमिट करा है, विक्रम जी ने यहाँ पर कौन सा ऑफेंस कमिट करा है, बताइए।
बताइए यहाँ पर क्या होगा? विक्रम जी ने यहाँ पर क्या करा है? दोनों एक्सटॉर्शन भी और क्रिमिनल इंटिमिडेशन भी, दोनों ही। बताइए, एक्सटॉर्शन भी हुआ और क्रिमिनल इंटिमिडेशन भी हुआ है। देखिए देखिए यहाँ पर एक्सटॉर्शन के लिए क्या जरूरी है? एक्सटॉर्शन के लिए यहाँ पर इंडक्शन जरूरी है। इंडक्शन इज इंपॉर्टेंट। इंड्यूस कर रहे हैं किसी व्यक्ति को कि ऐसा करो और बदले में उससे ऐसा करवा लेते हैं, ऑब्टेन कर लेते हैं इसे इंडक्शन के बदले में। अगर ऑब्टेनिंग हो जाए, अगर ऑब्टेनिंग हो जाए तो ये क्या होगा? ऑब्टेनिंग हो जाए तो एक्सटॉर्शन होता है। अगर ऑब्टेनिंग नहीं हुई है, खाली धमकी धमकी है, खाली यहाँ पर डराया जा रहा है कि नुकसान पहुंचेगा, ठीक है, तो इसको क्या बोलते हैं? डराना धमकाना, क्रिमिनल इंटिमिडेशन, जो कि आता है 506 IPC में, ठीक है। This comes under section 506 of IPC. Clear? Clear है बेटा? चलिए अगले ऑफेंस पर चलते हैं। अगला ऑफेंस आपके सामने ये रहा। एक व्यक्ति है जो कि जानबूझ करके फॉल्स र्यूमर्स स्प्रेड कर रहा है किसी कम्युनिटी, किसी समुदाय के बारे में, जिसकी वजह से सामुदायिक विवाद हो रहा है या हिंसा हो रही है। तो ऐसे व्यक्ति ने कौन सा ऑफेंस कमिट करा है यहाँ पर? ऐसे व्यक्ति ने कौन सा ऑफेंस कमिट करा है यहाँ पर? Which offence has been committed by such a person? Sedition हुआ है, हेट स्पीच हुई है, डिफेमेशन हुआ है, या फिर promoting enmity between different groups हुआ है? बताइए। सेडिशन बेटा लास्ट आई चेक्ड सेडिशन सरकार के लिए है, sedition is for the government, है ना? Please lock option B. Saumya ji कह रही ऑप्शन डी, हेट स्पीच नहीं होगा।
हेट स्पीच होगा जब यहाँ पर आप किसी पर्सन के लिए, किसी पर्टिकुलर पर्सन के लिए, किसी पर्टिकुलर क्लास के लिए कर रहे हैं। बट यहाँ पर बट यहाँ पर आ जाइए, promoting enmity between different groups होगा। यहाँ पर आपका ऑप्शन डी करेक्ट होगा, क्योंकि यहाँ पर जो फॉल्स रूमर्स स्प्रेड करे जा रहे हैं उसकी वजह से कम्युनल टेंशन एंड वायलेंस हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर कॉन्सिक्वेंस कॉज हो रहा है। तो आपका सेक्शन 153 ए में दिया है promoting enmity between groups, between different groups, ठीक है, किसी आधार पर ग्रुप्स के बीच में यहाँ पर एनिमिटी को प्रमोट करा जा रहा है। It is punishable under section 153 A of IPC, ठीक है। हेट स्पीच को जो है एक्सप्रेसली डिफाइन नहीं करा गया है कन्हैया जी। हेट स्पीच को हम रीड करते हैं उसमें सेक्शन 295 ए में, जो यहाँ पर कहता है कि जो डेलिबरेट और मेलिशियस एक्ट्स होते हैं, जो वर्ड्स का प्रोड्यूस करा जाता है यहाँ पर जो है, चाहे लैंग्वेज से करिए, चाहे वर्ड से करिए, चाहे साइन से करिए, जैसे भी करिए कि यहाँ पर आउटरीच करा जा सके फीलिंग्स को, हम उन चीज़ों में हेट स्पीच को गिन लेते हैं। अलग से एक्सप्रेसली डिफाइंड नहीं है हेट स्पीच IPC में, ठीक है। It is not expressly defined in IPC, okay. चलो let's move to the next question. अगला सवाल आपके सामने ये रहा। A group of people conspire to commit a robbery at a jewellery store. Jewellery store पर कुछ लोग मिल करके प्लान बनाते हैं कि हम रॉबरी करेंगे, लूट करेंगे, लूटेंगे, ठीक है। तो they plan the entire operation including the roles each member will play. What offence have they committed under IPC? पूरा ऑपरेशन प्लान कर लिया है, सोच लिया है कि कौन सा रोल कौन निभाएगा, कौन सा काम कौन करेगा। अब यहाँ पर इन्होंने कौन सा ऑफेंस करा है IPC में? Welcome Kanhaiya ji. Criminal conspiracy करी है, रॉबरी करी है, डकैती करी है, क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट करा है, क्या करा है? Very good Sona Sharma ji, very good. Conspiracy करी है, कुछ लोगों ने मिल करके यहाँ पर प्लानिंग करी है कि किसी ज्वेलरी स्टोर में लूट करेंगे। That is an illegal act. यहाँ पर किस चीज का अग्रीमेंट है? कोई इलीगल एक्ट करने का अग्रीमेंट है इनका, तो ऑप्शन ए हो जाएगा आंख बंद करके सेक्शन 120 ए 120 बी ऑफ IPC. अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। A doctor with the knowledge that his patient is suffering from a terminal illness intentionally administers an overdose of medication to end the patient's life. What offense has the doctor committed under IPC? अब IPC में डॉक्टर ने कौन सा ऑफेंस कमिट करा है? डॉक्टर को यहाँ पर नॉलेज, इस बात की जानकारी है कि पेशेंट को टर्मिनल इलनेस है। टर्मिनल इलनेस क्या होती है? ऐसी इलनेस जो जानलेवा हो, जान ले ले, जैसे कैंसर हो गया, इस प्रकार की जो इलनेस होती है इसमें अल्टीमेटली जान ही जाती है, ठीक है। कोई ऐसी बीमारी हो, कोई ऐसा रोग हो जिसमें जान ही जानी हो।
उसको टर्मिनल बोला जाता है। और ऐसे व्यक्ति को जानबूझ करके मेडिकेशन का ओवरडोज दे रहे हैं जिससे कि पेशेंट की लाइफ खत्म हो जाए, तो डॉक्टर ने यहाँ पर कौन सा ऑफेंस कमिट करा है? बी क्यों होगा सौम्या जी? क्या culpable homicide not amounting to murder के लिए डॉक्टर को कोई एक्सेप्शन दिया गया? ऐसे तो डॉक्टर को जिसको लगेगा, ऐसा तो डॉक्टर को जिसको लगे कि इनके बहुत सफरिंग हो गई, इनकी लाइफ खत्म कर दो, उसको ओवरडोज दे करके उसके लाइफ खत्म कर देंगे, तो क्या हम अलाउ कर सकते हैं, इतनी लिबर्टी दे सकते हैं? बिल्कुल। स्वागत हो जी, ऑप्शन डी कैसे हो जाएगा? मेडिकल नेग्लिजेंस नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर इंटेंशनली एडमिनिस्टर करा जा रहा है, जानबूझ करके दिया जा रहा है, इंटेंशनली कर रहे हैं, जानबूझ करके कर रहे हैं। हाँ, एच आई वी एड्स हो सकता है, रिकवरी बहुत ही कम है, टर्मिनल इलनेस है, ठीक है। डी नहीं होगा, मेडिकल नेग्लिजेंस तो है ही नहीं, जब जानबूझ के कर रहे हैं तो लापरवाही कैसी, जब जानबूझ के कर रहे हैं तो लापरवाही क्यों होने लगी, है ना। तो यहाँ पर मर्डर हो जाएगा जब यहाँ पर पता है कि इस व्यक्ति के साथ सिचुएशन ये है और इस व्यक्ति के साथ इस सिचुएशन में यदि ऐसा कर दिया गया तो इसकी डेथ हो जाएगी और उसके बाद वो एक्ट कर दे, तो मर्डर ही तो है ना भाई, मर्डर ही तो है ना। चलिए अब चलते हैं हमारे अगले और आखिरी क्वेश्चन पर आज के लिए। बाकी के क्वेश्चंस को नेक्स्ट वीकेंड कंटिन्यू करा जाएगा, अगले सैटरडे या संडे को कंटिन्यू करा जाएगा, ठीक है। ये हमारा आज की क्लास का लास्ट सवाल होने वाला है, तो जिसने अभी तक लाइक नहीं करा सेशन को लाइक कर दो, फटाफट से लाइक कर दो। चलो अब यहाँ पर है बात राज की। राज ने पी रखी है, ड्रंकन स्टेट में है, पी रखी है, ठीक है। एक ज्वेलरी शॉप में घुसे और वहां पर जा करके ग्लास शोकेस तोड़ने शुरू कर दिए, जेवर चुराने के लिए, ऑर्नामेंट्स चुराने के लिए, ठीक है। अब दुकानदार ने इनको रोकने की बहुत कोशिश करी, तो ऐसे में राज ने क्या करा, मेटल का रॉड लिया और उससे शॉपकीपर को मार दिया, जिससे कि शॉपकीपर को इंजरीज आ गई। अब राज ने यहाँ पर कौन सा ऑफेंस करा है? राज ने यहाँ पर कौन सा ऑफेंस करा है? आज के लिए इतना ही रखेंगे, पहले चलिए इसका जवाब दीजिए। Very good Sona ji, very good Akhilesh ji, Alikesh, Alikesh, okay. Shinzo A नहीं होगा, ए नहीं होगा, थेफ्ट नहीं हो रहा है, यहाँ पर रॉबरी हो रही है, डरा के, डरा के यहाँ पर जो है चोरी करी जा रही है, गन पॉइंट पे कर रहे हैं, डरा करके कर रहे हैं, ग्लास तोड़ रहे हैं, फियर ऑफ इंजरी कॉज कर रहे हैं। जब कांच तोड़ रहे हैं तो फियर ऑफ इंजरी कॉज हो रहा है ना कि हमें भी लग सकती है, अभी हमें भी मार सकते हैं ये। तो यहाँ पर रॉबरी हो गई पहले चीज़ तो, और दूसरी बात जब उनको मार दिया, ग्रीवियस हर्ट है, मेटल के रॉड से मारेंगे, ग्रीवियस हर्ट तो होगा ही भाई। अब लकड़ी की लाठी से मारना और मेटल रॉड से मारना सरिया में अंतर है।
लकड़ी का डंडा होना, नॉर्मल स्टिक होना, किसी की वॉकिंग स्टिक भी हो सकती है, और लोहे का रॉड हो, सरिया हो, तो फर्क तो है ही। यस, बी होगा, बी होगा, बिकॉज देखो पहला पार्ट तो आपका रॉबरी ही है ना, पहला पार्ट तो रॉबरी हंड्रेड परसेंट है, हंड्रेड परसेंट है। ग्रीवियस हर्ट भी होगा बेटा, ग्रीवियस हर्ट भी होगा, ठीक है, ग्रीवियस हर्ट होगा यहाँ पर। ऑप्शन भी आपका यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। तो चलिए आज की क्लास को मैं यहीं पर रोकती हूँ। बहुत अच्छा लगा आज की क्लास में, आप सब लोगों ने बहुत ही अच्छा पार्टिसिपेशन भी करा। उम्मीद करूँगी कि अगली क्लास में आप और भी अच्छा पार्टिसिपेशन करेंगे और भी लोगों को लेकर के आएंगे अपने साथ वालों को, ताकि हेल्दी कंपटीशन हो सके और हम बहुत सारी चीज़ों को डिस्कस कर सकें। जब तक आपका आरजेएस का एग्ज़ाम नहीं हो जाता तब तक आपके लिए इस प्रकार की सीरीज आती रहेगी, लेकर के आती रहूंगी। डेली एमसीक्यूज अलग आएंगे, लेकिन अलग से सब्जेक्ट वाइज एमसीक्यूज अलग आएंगे, ठीक है। थेफ्ट इसलिए नहीं होगा स्वागत जी, थोड़ी देर पहले मैंने थेफ्ट को डिस्कस करा था कि थेफ्ट में जो है टेकिंग अवे ऑफ प्रॉपर्टी होता है विदाउट नॉलेज, लेकिन जब वही रॉबरी हो तो रॉबरी में थेफ्ट होता है with causing with a fear of injury. यहाँ पर डर पैदा कर देते हैं कि कोई इंजरी कॉज करी जा सकती है, ठीक है। नेचर ऑफ इंजरी नहीं बताई गई है, लेकिन ये तो बता दिया गया ना कि मेटल रॉड है, ये तो बता दिया ना कि मेटल रॉड है और वो ड्रंकन स्टेट में है, करेगा कुछ और होगा कुछ, ठीक है, करेगा कुछ और होगा कुछ, ड्रंकन स्टेट में है ना, पी रखी है। वैसे भी जब वॉलंटरी इंटॉक्सिकेशन होता है तो फिर तो भाई सजा तो होती ही है उसमें, अच्छे से स्ट्रिक्ट पनिशमेंट मिलती है। It has to be ascertained according to the facts and circumstances of every case. अब आपके सामने कोई नॉर्मल व्यक्ति है, उसने गुस्से में अपने पड़ोसी के पड़ोसी को लाठी से मार दिया, एक केस ये है। दूसरा केस आपके सामने क्या है कि एक आदमी पी करके बुरी तरह नशे की हालत में जाता है, एक ज्वेलरी स्टोर में जा करके वहां पर तोड़ फोड़ मचाता है, चोरी करता है और वहां के शॉपकीपर को मारता और है। You'll have to ascertain according to the facts and circumstances of the case ना। तो रॉबरी तो हंड्रेड परसेंट है, थेफ्ट तो होगा नहीं, डकैती अकेला हो नहीं सकती है, तो क्योंकि रॉबरी सही है तो पहला ऑप्शन तो यही होगा, और कोई ऑप्शन में तो फॉल कर नहीं रहा है, तो ऑप्शन बी ही करेक्ट हो जाएगा। उसके साथ ग्रीवियस हर्ट लिखा तो ग्रीवियस हर्ट मान लीजिए। अगर अलग से ग्रीवियस हर्ट लिखा होता तो हमें टेंशन होती कि इसको ग्रीवियस हर्ट में इंक्लूड करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, लेकिन जब दो चीजें एक साथ एग्जिस्ट कर रही हैं तो आप साथ में लेकर के चलोगे ना उनको। चलिए क्लास को अब यहाँ पर रोकते हैं, मुलाकात करते हैं आपसे अगली क्लास में, लेकिन टिल देन कुछ बातें हैं आपसे कर लेते हैं। अगर आप हमारे पेड बैच में जुड़ना चाहते हैं, if you want to get enrolled in our paid batch, और अपने सारे कॉन्सेप्ट को इसी तरह बखूबी क्लियर करना चाहते हैं तो उसका तरीका बता देती हूँ कैसे कर सकते हैं। हाँ जी, बर्गलरी इंग्लिश law में होती है, इंडियन law में इसका कुछ नहीं है, ठीक है, IPC में कुछ भी नहीं है। गूगल पर जाइएगा, सर्च करिएगा Adda247, सर्च करेंगे ऐसा पेज खुल करके आएगा, पहले लिंक पर आ जाइएगा। पहले लिंक पर आने के बाद बेटे आपको आना होगा ऑल कोर्सेज में। ऑल कोर्सेज में आ जाइएगा, नीचे PCSJ judiciary में, और यहाँ पर आ जाइएगा State Judiciary PCSJ में। यहाँ पर आएंगे तो आपको बताना चाहूँगी, व्यू ऑल कर लेना, तो आपको यहाँ पर बैचेस हमारे देखने को मिलेंगे। राजस्थान Judiciary के लिए बैच है, आरजीएस प्रीलिम्स के लिए यहाँ पर बैच है, और ये बैच टू है राजस्थान प्रीलिम्स का, और ये All State Judiciary का बैच है। ये सारे बैचेस हैं आपके सामने, जो भी आप यहाँ पर लेना चाहें ले सकते हैं। लेकिन जो मेरा पर्सनल रिकमेंडेशन होता है इस महापैक, क्योंकि हमारे जितने भी एग्जिस्टिंग बैचेस होते हैं Judiciary के, सारे के सारे आपको महापैक में मिल जाते हैं। इसको कहा ही जाता है सिलेक्शन का महापैक, इसका नाम ही है सिलेक्शन का महापैक। इस बैच में क्या होता है कि जब तक आपकी वैलिडिटी होती है, अगर 18 महीने की वैलिडिटी है तो 18 महीने तक हमारे जो भी नए कोर्सेज आएंगे सारे आपको मिलते चले जाएंगे महापैक में। तो उसके फीचर्स आपको बता दूं, क्लासेस आपको लाइव में मिलती हैं, और अगर आप लाइव नहीं ले पाते हैं तो रिकॉर्डेड मिल जाती हैं। बाय बाय, लाइक ज़रूर कर देना जिसने जिसने लाइक नहीं करा, and do not forget to share the session, ठीक है। अगले हफ्ते फिर आएगा। चलिए, दो हज़ार ज़्यादा घंटे की ऑनलाइन लाइव क्लासेस हो जाती है, टेस्ट सीरीज सारी मिलती है, ई बुक्स सारी मिलती हैं। अब यहाँ पर फ़ायदा क्या है आज लेने में? आज लेने में फ़ायदा ये है कि 18 महीने की वैलिडिटी का जो बैच है, अगर आप आज लेते हैं तो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको 18 महीने की वैलिडिटी फ्री मिलती है, यानी कि डेढ़ साल का बैच आपको तीन साल के लिए मिल जाएगा आज की डेट में, अगर आप आज इसको लेते हैं। तो आपको यहाँ पर कैसे लेना है, कैसे आप ले सकते हैं, देखिए आपको यहाँ पर बाय नाउ करना होगा। बाय नाउ करने के बाद कूपन कोड लगा दीजिएगा वाई छः सौ पच्चीस, वाई सिक्स ट्वेंटी फाइव लगा दीजिएगा। वाई सिक्स ट्वेंटी फाइव यहाँ पर लगा देंगे तो आपके लिए ये बैच इक्कीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे का हो जाएगा, ठीक है। लेकिन इक्कीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे भी मत देना, आप एक काम करना, Adda247 की मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करने के बाद फ्री कॉइन्स मिल जाएंगे। उन फ्री कॉइन्स को यूज़ कर लीजिएगा। फ्री कॉइन्स को यूज़ करने के बाद लगभग उन्नीस हज़ार रुपये का आपको ये बैच पड़ेगा। और मैं आपको एक नंबर दे देती हूँ, हिमांशु सर का नंबर है। अगर आपको कुछ भी जानना हो, कुछ भी पूछना हो तो आप इनसे कॉल करके पूछ सकते हैं। Eight zero five three zero triple two double nine, आपको इस नंबर पर कॉल कर लेना हिमांशु सर को, वो आपको सारी जानकारी प्रोवाइड कर देंगे। तो चलिए आज के सेशन को एंड करते हैं। Thank you so much guys for your active participation and cooperation. उम्मीद करती हूँ आप हर सेशन में ऐसे ही आते रहेंगे और खुद भी अपनी तैयारी भी करेंगे और हमारे साथ मन भी लगाएंगे थोड़ा सा, है ना। तो चलिए guys, take care, all the very best, may God bless you all.